एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? तो चलिए आज हम लोग बात करने जा रहे हैं फिर से GOC, है ना, general organic chemistry लेक्चर 4 की। तो आई होप बेटा लेक्चर थर्ड आप लोगों ने बहुत अच्छे से देख लिया होगा, है ना, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ ली होंगी, क्योंकि सारी चीज़ें एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। तो जैसे कि आप देख ही रहे हो थंबनेल में, आज हम लोग बात करेंगे बेटा बेसिकली किसकी, आ, यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं किसकी आज, है ना, bond fission and reaction intermediates और उनकी स्टेबिलिटी के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। और यहीं पर आई इफेक्ट का कैसे कैसे क्या क्या रोल होगा वो भी आपको समझने को मिलेगा। So this class will be very important. और यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी VKST या ट्रिक्स आपको बताऊंगा सो that कि आप क्वेश्चंस को चुटकी में सॉल्व कर पाओ, है ना। इसलिए एकदम अच्छे से लगे रहो और मस्त तरीके से देखो, लास्ट तक इंजॉय करो सब्जेक्ट को, ठीक है। तो स्वैग से स्वागत है आप सभी का, most welcome to my lovely VKSian, प्यारे VKSian, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी रुकावट के, है ना। तो सबसे पहला पॉइंट जो हम आपको बताने जा रहे हैं बेटा यहाँ पर, सबसे फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर है वो क्या है, हाइब्रिडाइजेशन ऑफ आयंस। देखो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बेटे कि जब आप कोई सा भी बॉन्ड बनाते हो तो उसमें दो इलेक्ट्रॉनों का म्यूचुअल शेयरिंग होता है। मान लो हमने अभी देखो, मैं आपको बॉन्ड फिजन नहीं समझाने जा रहा हूँ, बॉन्ड फिजन का पूरा पार्ट अभी समझाऊंगा डिटेल में, अभी बात समझो मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। जब आप इसको तोड़ रहे हो वैसे तो बेटा बताओ, एक इलेक्ट्रॉन तो बी का पहले से था, देखो पहले से था, ठीक है। और जब आपने इसको तोड़ा तो एक इलेक्ट्रॉन आप इधर लेके जा रहे हो बी की तरफ, तो बी के पास कितना एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया, तो क्या बेटा बी, बी के पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया, तो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया तो माइनस वन चार्ज हो गया। बट एक्चुअली में देखा जाए तो इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, दो हो गए, यानी कि एक तो बी का खुद का और एक ए का जो यहां पर आया। तो कहीं पर भी अगर माइनस चार्ज है, है ना, बॉन्ड टूट के आया है, तो आप ये समझ लेना कुछ माइनस चार्ज की वजह से एक तो खुद का इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ और एक दूसरे एटम से आया उसके पास, तो टोटल दो इलेक्ट्रॉन हो गए। लेकिन चार्ज जो आया सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर की वजह से आया माइनस वन, ये बात समझ रहे हो। सो टू इलेक्ट्रॉन when negative charge है ना, तो जो दो इलेक्ट्रॉन है इनको आप ट्रीट कर सकते हो एज ए लोन पेयर। तो कहीं पर भी अगर नेगेटिव चार्ज लिखा हुआ है, माइनस लिखा हुआ है, एक माइनस, तो आप उसको वन लोन पेयर कंसीडर कर लेना। अच्छा, अब यहां पर क्या हुआ, इसका जो एक इलेक्ट्रॉन था ये चला गया इधर, तो बेटा जब इलेक्ट्रॉन जाता है किसी से दूर तो उस पर प्लस चार्ज आता है, प्लस, तो इस प्लस चार्ज जहां पर आया उसका एक इलेक्ट्रॉन गायब हो गया बेटा जो शेयरिंग में था, तो उस प्लस चार्ज की वजह से यहां पर जो इलेक्ट्रॉन होना चाहिए था वो कितना हो गया, जीरो हो गया। मैं पूरे इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कर रहा हूं, इस इलेक्ट्रॉन की, ये चला गया तो कितना हो गया, जीरो। यानी जहां कहीं भी प्लस चार्ज लिखा है तो आप उसको जीरो इलेक्ट्रॉन की तरह ट्रीट करोगे कि भैया इसकी वजह से कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है यहां पर। बात समझ में आपको आ गई होगी। तो प्लस चार्ज मतलब जहां पर प्लस चार्ज लिखा है, प्लस वन लिखा है, मतलब जहां भी प्लस लिखा है मतलब जीरो इलेक्ट्रॉन, मतलब एक इलेक्ट्रॉन गायब हो गया वहां से जो उसका शेयरिंग वाला था। और कहीं पर माइनस लिखा हुआ है तो आप उस माइनस की बॉन्ड टूट के अगर बना है माइनस, तो आप समझ लेना कि वहां पर दो इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं, एक उसका खुद का, एक आया हुआ चार्ज, तो वह एक उसको आप एक पेयर के तरह ट्रीट कर सकते हो, चूंकि फ्री है इसलिए आप उसको एक लोन पेयर बोल सकते हो। चलिए ये बात भी आपको समझ में आ जाती है। अब बात करते हैं, मान लो हमारे पास सी एच थ्री प्लस है, सी एच थ्री प्लस है और हमें इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन निकालना है। समझना जरा बात को। अब सी एच थ्री प्लस है बेटे, तो जरा समझना, सी एच थ्री प्लस जो है, अच्छा प्लस चार्ज का मतलब ये भी कह सकते हो आप कि डिफिशियंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, अगर प्लस वन है तो डिफिशियंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, समझ रहे हो बेटा, एक इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, मतलब एक इलेक्ट्रॉन से चला गया। देखो अब दिख रहा है ना सबसे, एक इलेक्ट्रॉन चला गया उससे। चलिए अब देखिए, जैसे यहां पर हमने यहां पर हाइड्रोजन लगा दिया, बात को समझना बेटे, बात को ध्यान से, और यहां पर प्लस चार्ज। वैसे तो आप बताओ कार्बन का जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन होता है कितना होता है, चार होता है। चलिए चार होता है। अब यहां पर देखो एक कार्बन का इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, चार होता है, लेकिन यहां पर तीन है। क्यों? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन प्लस चार्ज आने की वजह से चला गया है, यानी कि चार थे, चार एक चला गया, तीन बचे, यानी कोई भी इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन अब नहीं है। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो बेटे, बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो कि तीन इलेक्ट्रॉन यहां पर बच रहे हैं। ये प्लस चार्ज क्या शो कर रहा है कि इसका एक इलेक्ट्रॉन जो था शेयरिंग में जो रहा होगा वो ऐसे चला गया होगा, तो भाई चार थे तीन बचे। चलिए, यानी कि इसके पास कोई भी लोन पेयर नहीं है, कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो इसके पास लोन पेयर जीरो है। बेटा कितने सिग्मा बॉन्ड इसके पास है, तीन सिग्मा बॉन्ड है। तो देखो बॉन्ड पेयर का मतलब सिग्मा बॉन्ड है ना, तीन है, लोन पेयर जीरो है, तो लोन पेयर इसके पास हो गया कार्बन के पास zero, bond pair mean sigma bond इसके पास हो गया कितने, तीन, है ना। तो इनका सम निकाला आपने तो तीन आया, और जब कभी भी तीन आता तो हम बोलते हैं ना एस पी टू होता है, एस पी टू होता है। अगर लोन पेयर जीरो है और बॉन्ड पेयर थ्री है और सम थ्री आ रहा है दोनों को मिला के एस पी टू, तो ऐसे शेप को हम लोग ट्राइगोनल प्लानर शेप भी बोलते हैं। आगे भी जरूरत पड़ेगी हमको ट्राइगोनल प्लानर, मतलब कुछ किस तरह का बना होगा, ये कार्बन कुछ इस तरह का होगा और बेटा यहाँ पर ये हाइड्रोजन कुछ इस तरह से लगे होंगे और कुछ ऐसा होगा, और इसका शेप जो होगा कुछ इस तरह से ट्रायंगल टाइप का होगा, प्लेन ट्रायंगल टाइप का। हमेशा ध्यान रखना, अगर लोन पेयर जीरो है और सम थ्री आ रहा है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, तो शेप हमेशा हमेशा हर एक केस में ट्राइगोनल प्लानर शेप होगा। चलिए ये बात भी आपको समझ में आ जाती है। अब आप बात करते हैं माइनस की। चलो तो अब नेक्स्ट एग्जांपल की बात करें बेटा, ये बात समझ गए हो, देखो तो इसका एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन हो गया। चलिए थोड़ा सा पानी पीते हैं। तो कैटायन का कैसे निकलोगे, तो अगर प्लस वन है तो डिफिशियंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन, कहीं पर अगर प्लस टू लिखा है इसका मतलब डिफिशियंसी ऑफ टू इलेक्ट्रॉन, वहां से दो इलेक्ट्रॉन उड़ चुके हैं, of two electron. Plus three लिखा है डिफिशियंसी ऑफ थ्री इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन वहां से उड़ गए तभी प्लस चार्ज आता है। चलिए नेक्स्ट की बात करें बेटे, अब तो अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो चलो एनायन पे आ जाते हैं। अब एनायन पे आते हैं। अब यहां पर माइनस चार्ज, आपको अब, अब आपको बात करना सी एच थ्री माइनस की, समझते जाना बेटे बात को, सी एच थ्री माइनस की बात करें तो अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएं तो क्या कुछ इस तरह का बनेगा, सी एच थ्री माइनस, ठीक है, यहां पर माइनस चार्ज। अभी मैंने आपको क्या बताया था कि कहीं पर भी अगर माइनस चार्ज है, कहीं पर भी अगर माइनस चार्ज है तो आप बेटा एक चीज बताओ, है ना, उसका मतलब समझ लेना कि दो इलेक्ट्रॉन, इसमें से एक तो कार्बन का होगा और एक किसी दूसरे एटम से आया हुआ वो होगा। तो पहले चलो कार्बन की बात करें तो कार्बन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन बेटा कितना होता है, चार होता है, चार। तो एक यहाँ यूज हो गया, एक यहाँ यूज हो गया, एक यहाँ यूज हो गया और एक ये वाला है। देखो जरा ध्यान से, क्या कार्बन के चारों इलेक्ट्रॉन्स हैं? बिल्कुल है। और एक एक्स्ट्रा और आ गया। कहने का मतलब क्या हुआ, बात को समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ बेटे? एकदम देखो चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर रखें बेटा आप। तो इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि भाई ये माइनस चार्ज है, तो माइनस चार्ज का मतलब आप देख रहे हो ना यहाँ पर दो, अभी आपको सिखाया था कि कहीं पर भी अगर माइनस चार्ज लिखा है तो उसकी वजह से आप उसको एक लोन पेयर की तरह कंसीडर कर सकते हो। चलिए किया हमने। तो आप बताओ बेटा इसके पास कितने सिग्मा है? तीन सिग्मा। और क्या बेटा एक लोन पेयर है, तो इसके पास क्या है बेटा देखो वन लोन पेयर है और तीन सिग्मा बॉन्ड है, जरा देख लो आप। तो सम इसका निकालोगे तो फोर आएगा, फोर आने पे हाइब्रिडेशन क्या होता है? एस पी थ्री होता है। फोर आने पे हाइब्रिडेशन कितना होता है? एस पी थ्री होता है। और ध्यान रखो एक चीज कि अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, और ध्यान रखो बेटा अगर लोन पेयर एक है और बॉन्ड पेयर मतलब सिग्मा बॉन्ड कितने हैं बेटे बताओ? तीन हैं, तो ऐसे केस में जो शेप आता है कंपाउंड का, जो शेप होता है that shape is called trigonal, है ना। ये चीज मैं फिर से आपको बोलूंगा, बेसिक organic chemistry GOC के पहले ये सारी चीजें मैं आपको बहुत डिटेल में वहां पर बेटे बता चुका हूं, बहुत डिटेल में वहां पर कराया हुआ है, इसलिए थोड़ा सा आप बीओसी जरूर देख लेना। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूं कि यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझा दूं, बट आप बीओसी देखोगे तो ये सारी चीजें बहुत बढ़िया तरीके से मैंने समझा रखी, बहुत बढ़िया तरीके से। अदरवाइज आपको केमिकल बॉन्डिंग में तो बहुत डिटेल में बताई जाएंगी। जिसका जो शेप होता है ट्राइगोनल पिरामिडल होता है। तो अभी जो मैं बता रहा हूं उस पर फोकस कर लो। ट्राइगोनल पिरामिडल शेप कैसा होता है कि भाई ये कार्बन होगा पिरामिड टाइप का, लाइक ये हाइड्रोजन इस तरह का, फिर ये हाइड्रोजन इस तरह का, और ये हाइड्रोजन इस तरह का, और ये लोन पेयर कुछ इस तरह से शो कर सकते हो आप, और यहाँ पर माइनस। इस शेप को हम लोग क्या बोलते हैं? Trigonal pyramidal shape, like this. इस तरह से तो पिरामिड टाइप का बन रहा है ना, ये देखो ट्राइगोनल पिरामिडल टाइप का शेप है ये। सो इस तरह के शेप को हम लोग ट्राइगोनल पिरामिडल। अच्छा एक चीज मैं आपको और बता दूं बेटा, जब कभी भी कार्बन पर, जब कभी पर कार्बन पर, जब कभी पर कार्बन पर अगर प्लस चार्ज आता है कभी भी, है ना, इस कार्बन का प्लस चार्ज का एग्जांपल हम लोगों ने भी लिया था ना सर, यस ये लिया था। कार्बन देखो ये तो कार्बन है तो कार्ब, और एक कैटायन है तो इसको बेटा कार्ब कैटायन बोलते हैं, कार्बोकैटायन। तो अगर कार्बन पे प्लस चार्ज है तो उसको हमेशा हम क्या बोलते हैं? कार्ब कैटायन बोलते हैं। तो कार्बन पर प्लस चार्ज है कार्ब कैटायन, तो बताओ कार्बन पर अगर माइनस चार्ज होगा, carb means carbon, cation means plus charge, so carbocation. और अगर कार्बन पर बेटे माइनस चार्ज होगा तो हम उसको क्या बोलेंगे? तो देखो कार्बन पर प्लस चार्ज है इसलिए हम इसको कार्ब कैटायन बोलेंगे, कार्बोकैटायन या कार्ब कैटायन बोल सकते हो। और कार्बन पर माइनस है इसलिए इसको कार्बेनायन बोलेंगे, कार्ब एनायन। तो कार्ब मतलब कार्बन, एनायन मीन्स नेगेटिव चार्ज। तो कार्बन पर प्लस चार्ज है कार्ब कैटायन, कार्बन पर माइनस चार्ज है कार्ब एनायन। और हमेशा ध्यान रखो बेटा, अगर कार्बन सिंगल बॉन्डेड से अटैच्ड है, मतलब ये तीनों सिग्मा है अगर, और उस पर प्लस चार्ज है, आप आंख बंद करके बोल सकते हो उस पर हाइब्रिडेशन क्या होगा, एस पी टू होगा। खत्म कहानी, कुछ नहीं सोचना, कुछ भी नहीं सोचना है। अगर कार्बन पर तीन बॉन्ड ऐसे लगे सिग्मा बॉन्ड और एक प्लस चार्ज है, हमेशा एस पी टू होगा। और अगर कार-, कार्बन पर माइनस चार्ज है और तीन इस तरह से सिग्मा बॉन्ड लगे, कौन से सिग्मा बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड की बात हो रही, पाई बॉन्ड की बात नहीं हो रही, ध्यान रखना, तो हमेशा आप बोल सकते हो कि हाइब्रिडेशन एस पी थ्री होगा। हमेशा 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 तुरंत आप बता सकते हो।
राइट। और एक चीज और का बता देते हैं आपको, अगर कार्बन पर अगर चार ऐसे कोई चार्ज नहीं है, इस तरह से कोई भी चार्ज नहीं है अगर, तो बेटा कार्बन के वैलेंसी चार होता है, चार होगा, तो हाइब्रिडेशन, हाइब्रिडेशन हमेशा sp3 होगा, हमेशा sp3 होगा। अरे भाई रीजन तो आपको पता है ना, बता ही चुका हूं पहले। तो कार्बन पर अगर चारों बॉन्ड लगे हुए हैं और चारों सिग्मा है, कोई चार्ज नहीं है, है ना, अगर न्यूट्रल कार्बन है, कोई चार्ज नहीं है, उसके चारों बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड है, तब भी हाइब्रिडाइजेशन हमेशा कितना होगा, sp3 होगा, हमेशा sp3 होगा, हमेशा हमेशा हमेशा, कभी भी कोई मिस्टेक नहीं होगा, कभी भी कोई मिस्टेक नहीं हो सकता, हमेशा sp3 होगा। चार तो क्यों, तो बेटा चार वैलेंसी इलेक्ट्रॉन था, चारों यूज हो गया, तो इसका लोन पेयर हो गया जीरो, और बेटा बॉन्ड पेयर कितने हैं, चार हैं, चार सिग्मा बॉन्ड है इसके पास, सो बॉन्ड पेयर चार हो गए, सम इसका चार आया और चार आता है तो क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन होता है। तो sp3 यहाँ पर भी है, sp3 यहाँ पर भी है, बस दोनों के शेप में डिफरेंस आएगा, वो हम अभी बात नहीं करेंगे, ठीक है, राइट। चलिए ओके, बात क्लियर ना बेटे एकदम यहाँ तक। तो ये चीज आपको समझ में आती है कि भाई अगर, अगर कैटायन और एनायन है तो हम लोग किस तरह से, तो एकदम फिक्स, इस ये जो चीज मैंने आपको बताई इस पर एकदम अच्छे से ध्यान रखना कि कार्बन पर तीन सिग्मा, सिंगल बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है और प्लस चार्ज है, हाइब्रिडेशन हमेशा तुरंत sp2 बोलना चुटकी में। कार्बन पर तीनों सिंगल बॉन्ड लगे हुए हैं, सिग्मा बॉन्ड है और कार्बन पर माइनस चार्ज है, हमेशा sp3 होगा। कार्बन पर अगर इस तरह से चारों बॉन्ड सिंगल, सिग्मा बॉन्ड हैं और सिंगल बॉन्ड है तो और कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है, तो हाइब्रिडेशन हमेशा sp3 होगा, हमेशा हमेशा हमेशा, है ना। और बाकी तरीका तो मैं आपको बता ही चुका हूं। तो ये बात आ गई यहां पर ये चीज। अब बात आ रही थी कि भैया जो इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट है बेटे, वो हम कब और यूज कर सकते हैं और कब यूज नहीं कर सकते हैं। ये बहुत ही, हम इसको बोलेंगे कि दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, मतलब इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा कि ये चीज़ बहुत, मैंने आपको बताया भी था कि मैं आपको बताऊंगा कि कब ये अप्लीकेबल होगा और कब अप्लीकेबल नहीं होगा, ध्यान रखो। अच्छा, इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट में जैसे यहाँ पर प्लस आई माइनस लेकर, ये तो inductive effect हो गया, प्लस एच माइनस एच वैसे hyper conjugation, plus M minus M इसको बोलते हैं मेसोमेरिक, एंड आगे रेजोनेंस इफेक्ट भी बोलते हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंस आता है। तो अभी तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, आई इफेक्ट पढ़ रहे हैं, तो अभी हम तो आई इफेक्ट की ही बात करेंगे, बट चूंकि ये सब हैं तो जो भी काम होगा इन सब के साथ होगा। जो काम हमने आई इफेक्ट में सीख लिया वही हम, अ, जो मैं बताने जा रहा हूँ वही एच में होगा, वही आपका मेसोमेरिक में भी होगा। So can, so electron displacement effect can only be use, कब यूज हो सकता है, जब एटम और उसका हाइब्रिडाइजेशन दोनों बराबर हो, सेम हो, एटम भी सेम हो और उसका हाइब्रिडाइजेशन भी सेम हो, तभी आप इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट यूज कर सकते हो, अदरवाइज आप नहीं कर सकते हो। ध्यान रखना, नोट कर लेना इसको कॉपी में भी और माइंड में हमेशा के लिए। या फिर एटम का सेम साइज और सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होना चाहिए, सेम साइज और सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होना चाहिए, तो फिर तभी आप इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट यूज कर सकते हो। अगर एटम डिफरेंट हो गया, you can never use for different electro, uh, different atoms, for you can never use electron displacement effect. Here you can use electron displacement effect. और जब बात हो रही है इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट की, तो बात हो रही है inductive effect की, बात हो रही है हाइपर कॉन्जुगेशन की, बात हो रही है मेसोमेरिक एंड रेजोनेंस की।
अच्छा, अब आप बोलोगे सर कैसे, क्या, क्या सेम, क्या हाइब्रिडाइजेशन, क्या डिफरेंट, कैसे समझे? तो अभी समझाता हूं। डेयरी मिल्क, डेयरी मिल्क, इतनी बात समझे मैंने क्या बोल दिया कि अगर एटम उसका हाइब्रिडाइजेशन सेम है तभी आप, आ, आप या प्लस आई माइनस आई या plus H minus H plus M minus M use कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। अगर डिफरेंट हो गया you can never use electron displacement effect, कभी यूज नहीं कर सकते हो। अभी एग्जांपल की लाइन लगा दूंगा। So if atom connected to compound और chain is different then we can never use electron displacement effect, right. अब कैसे कैसे क्या क्या है उस बात को समझते हैं। अब इस पॉइंट को जो मैंने आपको बोला है बेटे, अब जरा फोकस करना इस बात को, माइंड में एकदम सेट कर लेना, मतलब मजा आ जाएगी आपको, आपको एकदम माइंड में एकदम क्रिस्टल क्लियर आइडिया ये आ जाएगा बेटे कि कब हमें, क्योंकि मैक्सिमम टाइम भाई देखो हम पढ़ तो रहे हैं इलेक्ट्रॉन displacement effect बेटे, अरे भाई कहाँ अप्लाई करना है कहाँ नहीं करना है, हर जगह थोड़ी घुसा देंगे कि भैया ये, ये कंपाउंड देखो चलो अच्छा लगा देते हैं, आई इफेक्ट हाइपर कॉन्जुगेशन मेसोमेरिक, है ना। नहीं, जहां लगा सकते वहीं लगाएंगे, जहां नहीं लगा सकते वहां नहीं लगाएंगे, वहां कुछ और लगाएंगे, वो हम बताएंगे आपको, सारी चीजें क्लियर करेंगे, प्रॉब्लम हमारा सॉल्व होगा। इलेक्ट्रॉन displacement effect नहीं लग रहा तो कुछ और लगेगा, क्या लगेगा, एकदम क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट होगा, आपको हमेशा पता होगा, उसमें आपको जरा सा भी point zero zero one percent confusion नहीं होगा, ये गारंटी है हमारी, राइट। तो अब आगे की बात करते हैं बेटे, ओके बेटा। तो चलिए अब आपको पहले हम ये सिखा देते हैं कुछ एग्जांपल्स के थ्रू कि कब कहां पर आप इलेक्ट्रॉन displacement effect लगा सकते हो और कहां पर नहीं लगा सकते हो, ठीक है। चलिए देखिए एग्जांपल्स दिखाते हैं आपको, और ये क्लियरिटी एकदम क्रिस्टल क्लियर कर लेना बेटा कॉन्सेप्ट, ठीक है। देखो आप कैसे, मान लो हमने कुछ एग्जाम्पल्स लिए, ठीक है, जरा ध्यान दीजिएगा। पर एक्चुअली में मान लो हमें यहाँ पर जो प्लस चार्ज आपको दिख रहा है ना, हमें एक्चुअली में जो चार्ज है ना इसकी स्टेबिलिटी की बात करनी है, है ना। तो हमें फोकस कहाँ पे करना है, इस कार्बन पे करना है, इसके बारे में बात करनी है। अब जरा देखिएगा, सी एच थ्री को ऐसे लिख लें, देखो ये ठीक, मैंने क्या बताया था, जिससे कि आपको पता है alkyl group plus I effect देते हैं, चलो ठीक, लेकिन हम लगा सकते कि नहीं लगा सकते हैं, पहले उस बात को समझना है बेटा। आप क्या करते हो, आप स्टेबिलिटी ऑफ आयन चेक करना चाहते हो, तो यानी कि आपकी फोकस कहां पे होगा, चार्ज पे फोकस होगा। चार्ज किस पर है, जिस एटम पर, उस एटम पर फोकस होगा। देखो इस एटम पे फोकस करो, और देखो मैंने आपको अभी क्या बताया था, इलेक्ट्रॉन displacement effect हम कब लगा सकते हैं, जैसे हमारे पास चार कंपाउंड है, अब इन सब में हम इलेक्ट्रॉन displacement effect लगा के क्या हम स्टेबिलिटी, अब देखो स्टेबिलिटी कैसे चेक करेंगे वो भी हम बाद में बताएंगे। पहले तो आप ये देखो कि EDE कहां लगा सकते हो कहां नहीं लगा सकते हो, समझो मेरी बात को। अब इस एटम को मैंने पकड़ा तो हमने कहा था बताओ, अच्छा यहां भी कार्बन, यहां भी कार्बन, यहां भी कार्बन, यहां भी कार्बन, हमने क्या बताया था EDE कहां लगा सकते हो आप, same atom with same hybridization. शायद अब आप, शायद आप इतना लिखते ही और इतना दिखाते ही आप समझ गए होगे, और आपको अब एकदम कहानी क्रिस्टल क्लियर यहीं से हो गई होगी। Then only you can use. तो बताओ carbon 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 same atom, चलिए क्या कार्बन पर प्लस है, यस प्लस है, और सब में से तीन बॉन्ड निकले हुए हैं, तीन बॉन्ड तीन बॉन्ड तीन बॉन्ड, तो यानी कि सभी पर हाइब्रिडाइजेशन sp2 होगा। कार्बन की बात कर रहा हूँ, इस कार्बन पर भी sp2 होगा, इस पर भी sp2 होगा, इस पर भी sp2 होगा। अभी क्यों सिखाया था, इसलिए तो सिखाया था ना, देख लो आप फटाफट।
ये चीज देखो, कार्बन पर प्लस चार्ज तीन बॉन्ड निकले हुए sp2, कार्बन पर तीन बॉन्ड निकले हुए सिंगल बॉन्ड और माइनस चार्ज sp3। अब आप समझो, अब देखो कैसे। तो बेटा बताओ क्या सेम एटम है चारों? यस, चारों सेम एटम है। और बेटा बताओ क्या चारों में जो सेम एटम है उनका हाइब्रिडाइजेशन भी सेम है? सेम है, यस। तो क्या आप यहां पर EDE लगा सकते हो? Yes, you can use electron displacement effect. कैसे लगाओगे आगे बात करेंगे। यहां पर आई इफेक्ट भी लगेगा, यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन भी लगेगा, सब लगेगा। कैसे लगेगा आगे सिखाऊंगा। सिमिलरली अगर हम सेकंड एग्जांपल की बात करें, अब बेटा मजा आ रही है, सच्ची बताना, अब मजा आ रही है ना, अब समझ में आ रहा है ना कि इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट कहां पर लगेगा, कहां पे अभी नहीं, कहां नहीं लगेगा वो भी दिखाऊंगा आपको। अब देखो बेटा यहां पर भी कर, अब चारों एग्जाम्पल में चेक करो, इसको भी ऐसे बना लो, मौजा ही मौजा लो। ये देखिए ऐसे बनाया। अब देखो इस कार्बन पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी। इसको फोकस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम इस एनायन या कैटायन की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, आयन की स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, है ना। जैसे कि यहां पर हम इसकी स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, कार्बन पर प्लस चार्ज मींस कार्बोकैटायन। अब बोलोगे सर यहां भी तो माइनस, इसकी बात क्यों नहीं की? बेटा ग्रुप लगे हुए हैं, ये कार्बोकैटायन की बात यहां पर हम कर रहे हैं और यहां पर हम कार्ब एनायन की बात कर रहे हैं, है ना। वो मैं ऊपर मुझे लिखना चाहिए था बट मैं बोल दे रहा हूं। तो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन बताना है, इन्हें आपको बताया जाएगा किसकी बात हो रही है। तो कार्बोकैटायन की बात हो रही है तो कार्बन पर प्लस इसकी स्टेबिलिटी चेक करोगे, कार्ब एनायन पे यहाँ पे चेक करना है तो यहाँ पे कार्ब एनायन मतलब इसकी बात करोगे आप, समझ रहे हो ना, इस तरह से। चलिए तो बेटा अगर हम इसकी बात करें तो शायद आप बिना कुछ लिखे समझ गए होगे कि क्या same atom with same hybridization. तो सेम एटम देखो चारों में कार्बन, सेम हाइब्रिडाइजेशन कैसे, तीन सिंगल है और एक माइनस है तो इस पर भी sp3 होगा। अब बेटा बताओ ये चीज आपको बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, मैं समझा दे रहा हूं, ये आपको देख के ही पता चलना चाहिए, देख के ही पता चलना चाहिए। तो बताओ बेटा क्या ये कॉन्सेप्ट लग गया same atom with same hybridization? Yes. तो क्या आप कोई सा भी इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेसमेंट इफेक्ट जो अप्लीकेबल है वो लगा सकते हो? बिल्कुल लगा सकते हो। सिमिलरली अगर हम इस कार्बन की बात करें, कार्बन का वैलेंसी बेटा जब कार्बन पे प्लस चार्ज था तो आपने देखा था तीन बॉन्ड निकले हुए थे, तीन बॉन्ड निकले हुए थे। कार्बन पर जब माइनस चार्ज था तब भी आपने देखा था कि उस पर तीन बॉन्ड निकले हुए थे, याद है? यानी कार्बन पर जब चार्ज न्यूट्रल था, जब कार्बन न्यूट्रल था तो उससे चार बॉन्ड निकले हुए थे, और जब प्लस चार्ज हुआ तो एक बॉन्ड टूटा या माइनस हुआ तो एक बॉन्ड टूटा, तो तीन बॉन्ड बचे। और कार्बन का वैलेंसी, इसको बोलते हैं बॉन्ड लाइन डायग्राम। तो कार्बन का वैलेंसी यानी कार्बन प्लस चार्ज है, यानी इससे कितने बॉन्ड निकलने चाहिए थे? सिंगल बॉन्ड ही दिख रहा है, तीन बॉन्ड, अभी एक नजर आ रहा है आपको। अब जरा देखना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, कहना मैं क्या चाह रहा हूँ, इस बात पे समझना, फोकस करना, ठीक है बेटे। देखो क्या बोलना चाह रहा हूँ, कार्बन पे प्लस चार्ज, राइट बेटे, ओके। तो यहां भी कार्बन, यहां भी कार्बन, सेम एटम हो गया। अब हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो कार्बन प्लस चार्ज हो तीन बॉन्ड होने चाहिए, तो और जो बॉन्ड पूरे नहीं उनको आप हाइड्रोजन से पूरा कर सकते हो। तो एक हाइड्रोजन इधर लगा लो, एक इधर लगा लो, और आप खुद चेक कर लो। अब ये चीज बेटा लिखने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, अंडरस्टूड आपको खुद समझना है। तो बेटा बताओ एक दो तीन बॉन्ड और प्लस चार्ज, एक दो तीन बॉन्ड प्लस चार्ज, एक दो तीन बॉन्ड प्लस चार्ज, तीन क्यों कर दिया? एक इधर था और दो इधर, क्योंकि कार्बन जब प्लस चार्ज होता है तो तीन बॉन्ड होते हैं, अगर बॉन्ड पूरे नहीं तो आप पूरे कर सकते हो। खुद समझ लेना कि अंडरस्टूड समझ लेना कि वहां पे हाइड्रोजन लगा होगा। तो अगले वाले में हम नहीं बताएंगे, सीधे हाइड्रोजन लगा होगा, है ना। ये लगा लो भाई आप, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, देखो कार्बन पर माइनस चार्ज, तीन बॉन्ड, अब आगे जब एग्जांपल सॉल्व कराएंगे तो हम डायरेक्ट बात करेंगे, ठीक है ना बेटे। हाँ, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब यहाँ पर मैं आपको प्रॉपर तरीके से बता दे रहा हूँ। देखो तो बताओ, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, और बेटा है ना तीन ही तो थे, यस, तो यहाँ भी कार्बन, तो सेम एटम हो गया। और बेटा बताओ प्लस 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 और तीन सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ पर भी एस पी टू, यहाँ पर भी एस पी टू, यहाँ पर भी S P two, same atom with same hybridization. Yes, you can use electron displacement effect. आप इलेक्ट्रॉन displacement effect यहाँ यूज कर सकते हैं जनाब। चलिए आगे की बात करें। सिमिलरली बेटा बताओ, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, माइनस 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 है, सेम एटम हो गया। बेटा बताओ तीन बॉन्ड एक माइनस, तो यहाँ पर एस पी थ्री, यहाँ पर भी एस पी थ्री, यहाँ पर भी एस पी थ्री, कार्बन पर माइनस है तो कार्बन आयन, कार्बन पर प्लस है तो कार्बोकैटायन, कार्बन पर माइनस है तो कार्बन आयन, कार्बन पर प्लस है तो कार्बोकैटायन। बात समझो बेटे, बात समझो। तो same atom with same hybridization, yes you can use electron displacement effect, yes you can use electron displacement effect. अब बेटा बताओ क्या इस पहले का मतलब समझ में आया? When atom and its hybridization both are same और atom with same size and same electronegativity, ऐसा होगा तो ऐसे ही कंडीशन बनेगा बेटे, then you can use electron displacement effect. But if atoms are different you can never use electron displacement effect. चलिए अब उसको भी समझाते हैं हम आपको। देखिए जरा जनाब, जैसे कि अगर हम इन दोनों की स्टेबिलिटी की बात करें बेटे, तो फिर से हम आयन की स्टेबिलिटी की बात करें तो हम आयन पे फोकस करेंगे। लीजिए यहाँ पर, लीजिए, अब बताओ यहाँ पर है ऑक्सीजन, यहाँ पर है नाइट्रोजन, तो क्या आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डिस्प्लेस, तो बेटा बताओ एटम डिफरेंट हो गए ना। अब आयन की स्टेबिलिटी की बात करें तो आयन तो यही है ना बेटे, O minus O N H minus, O plus N plus, F minus C L minus B R minus I minus. तो आयन की स्टेबिलिटी की बात करने जा रहे हैं, आयन का मतलब चार्ज की, तो हम इस, इसी की बात करेंगे। तो बेटा बताओ क्या ये दोनों, तो कौन से एटम को देखना क्या देखना समझ गए हो ना आप बेटा बात, तो अंडरस्टूड होगा, बताया जाएगा आपको, क्लियर होगा एकदम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं इसमें। बताओ बेटा, सो यहाँ पर एटम्स डिफरेंट है, तो यहाँ पर डिफरेंट एटम्स हैं, डिफरेंट एटम्स हैं, जब जो इनका आप कंपैरिजन कर रहे हो आपस में वो एटम्स डिफरेंट है। सिमिलरली यहाँ पर भी क्या बेटा डिफरेंट एटम्स है जिनका आपस में आप कंपैरिजन कर रहे हो, दैट आर डिफरेंट एटम्स। पीछे जो कंपैरिजन कर रहे थे सेम एटम था विद सेम हाइब्रिडाइजेशन, अब शायद आपको समझ में आ गई कि डिफरेंट एटम्स। यहाँ पर भी एटम्स कैसे हैं बेटे, क्या डिफरेंट एटम्स हैं, देख लो आप डिफरेंट एटम्स हैं। सो आप बताओ बेटा एटम्स अगर डिफरेंट हो गए, so can you, can we use electron displacement effect? No, never. So ना तो हम यहाँ पर EDE यूज कर सकते हैं, ना तो हम यहाँ पर EDE यूज कर सकते हैं, और ना ही हम इस वाले केस में EDE यूज कर सकते हैं। अच्छा, नहीं कर सकते कि नहीं कर सकते हैं, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? आगे क्या है वो छोड़ो कि भैया कैसे सर फिर क्या करेंगे, वो छोड़ो, अभी आगे आएगा ना। बट क्या मैंने आपको यह सिखा लिया कि बेटा कब आप इलेक्ट्रॉन displacement effect यूज कर सकते हो और कब आप इलेक्ट्रॉन displacement effect यूज नहीं कर सकते हो। आई होप बेटा कि आपने समझ लिया होगा, आप अंडरस्टैंड कर लिया होगा कि कब हम EDE यूज कर पाएंगे और कब नहीं। क्यों फोकस कर रहा हूँ बेटा पूरे organic chemistry में बहुत लोग गड़बड़ कर देते हैं, कहीं का कॉन्सेप्ट कहीं घुसाने लगते हैं। अरे भैया सही तरीका नहीं पता होगा तो कहानी गड़बड़ होगी ना बेटे, तो इसलिए ये चीज़ जाननी बहुत जरूरी थी हमारे लिए। चलिए थोड़ा सा पानी पीते हैं आप। समझ रहे हो बेटे बात?
ओके, तो अब देखो, चलो ये चीज आ जाती है। अब कुछ और पॉइंट समझते हैं। क्या बेटा मैंने ये पॉइंट आपको पहले ही बता दिया था कि जब कभी भी हम एलोंग ए पीरियड बात करते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेट करता है, और जब कभी भी एलोंग ए ग्रुप बात करते हैं तो साइज डोमिनेट करता है। तो सेम पीरियड वाले में हम क्या चेक करेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेक करेंगे, और ग्रुप की अगर बात होगी तो हम साइज चेक करेंगे। So along a period electronegativity की बात करेंगे, एलोंग ए ग्रुप हम साइज की बात करेंगे। चलिए ये बात भी क्लियर है, चूंकि मैं लास्ट क्लास में बता चुका हूं, इसलिए अब चूंकि यहां पर जरूरत पड़ेगी तो एक बार जस्ट कुछ सेकंड के लिए मैंने आपको ये बात बोल दी। अब आगे की बात करते हैं। अब और एक बहुत फंडू कॉन्सेप्ट आ रहा है, ध्यान देना जरा सा। फंडू कॉन्सेप्ट क्या है बेटा, एक चीज बताओ, चार्ज की बात करें, चार्ज, चार्ज जो होता है ना बेटा, चार्ज चाहे पॉजिटिव हो या निगेटिव हो। अब सुनना जरा ध्यान से थोड़ी देर के लिए बात, क्योंकि कॉन्सेप्ट अब कैसे लगेंगे अब आपको हम समझाने जा रहे हैं बढ़िया तरीके से। जब कभी भी हम चार्ज स्टेबिलिटी यानी चार्ज की बात है, तो चार्ज बेटा देखो एक चीज बताओ बेटा, कोई भी न्यूट्रल स्पेसीज और कोई भी चार्ज स्पेसीज है, न्यूट्रल स्पेसीज एक पर्टिकुलर एटम का और पर्टिकुलर चार्ज स्पेसीज में डिफरेंस ये होता है कि न्यूट्रल ज़्यादा स्टेबल होता है चार्ज का, क्योंकि वो चार्ज हो गया, एनर्जी ज़्यादा हो गई उसकी, तो अनस्टेबल होगा। तो कभी भी न्यूट्रल और चार्ज की बात करें तो बेटा न्यूट्रल हमेशा ज़्यादा स्टेबल होता है विथ रिस्पेक्ट टू चार्ज। ये बात आप समझ सकते हो कैसे, जरा देखो यहाँ पे समझाता हूँ। एनर्जी का फॉर्मूला बेटा एक, एक पढ़ाया जाता है यहाँ पर, K Q one Q two by R square. दो, एक क्यू वन चार्ज है और एक क्यू टू चार्ज है, उनके बीच का डिस्टेंस आर है। तो इन चार्ज की वजह से क्या एनर्जी होगा उसका फॉर्मूला ये होता है। अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता कोई बात नहीं। R is distance between those two charges. तो बताओ बेटा एनर्जी और चार्ज में ये चार्ज हैं क्यू वन क्यू टू, क्या रिलेशन है? डायरेक्ट रिलेशन है, साफ साफ आपको फॉर्मूले से दिख रहा होगा। So energy is directly proportional to charge. देखो मैं फिजिक्स के फॉर्मूले से समझा रहा हूँ। So energy is directly proportional to charge. और अभी मैंने बताया कि अगर चार्ज आता है तो स्टेबिलिटी हमेशा कम होती है, चार्ज आने से सिस्टम अनस्टेबल होता है। तो चार्ज तो इसका मतलब और एनर्जी और स्टेबिलिटी, अब ये भी कह सकते हो कि एनर्जी अगर ज़्यादा है किसी भी सिस्टम का तो उसका स्टेबिलिटी हमेशा कम होता है। एनर्जी ये हमेशा कम होता है, मतलब एक पर्टिकुलर, अ, बैरियर के लिए वैलिड होता है, है ना, पोटेंशियल बैरियर होता है, जो कि आपको काइनेटिक्स में बहुत अच्छे से, केमिकल काइनेटिक्स जो आप, अ, ट्वेल्थ में पढ़ाया जाएगा वहाँ पर बहुत अच्छे से चीज़ डिस्कस की जाती है, अरेनियस थ्योरी वहाँ पर बताया जाता है एक, है ना, तो पोटेंशियल बैरियर होता है। तो बट हम नॉर्मली ये बोलते हैं कि चा-, एनर्जी और स्टेबिलिटी में क्या रिलेशन बेटा, इन्वर्स, जिसका एनर्जी ज़्यादा होगा उसका स्टेबिलिटी कम होगा। इसको कुछ ऐसे समझते हैं। सपोज बेटा आप स्कूल गए, वहां से आए, बहुत तेज भूख लगी थी, भरपेट दबा के आपने खाना खा लिया, राइट, ये आपने प्रैक्टिकली फील भी किया होगा। जब आपने खूब खाना खा लिया तो आपकी, आपकी एनर्जी क्या होगी, बढ़ गई। तो क्या उसके बाद आपको बैठ के पढ़ने का मन करता है क्या? सच्ची बताना, क्या करता है कि थोड़ी देर सो लें यार। इसका मतलब आपने खाना खाया, आपको एनर्जी मिली और आपकी पढ़ाई के प्रति स्टेबिलिटी क्या हो गई, कम हो गई। सो एनर्जी और स्टेबिलिटी में क्या रिलेशन होता है, इनवर्स रिलेशन होता है। अब अरे बताओ, ये भी एनर्जी, इधर भी एनर्जी, तो अगर हम इन दोनों को इक्वेट करें राइट साइड में तो चार्ज और स्टेबिलिटी में क्या रिलेशन आ गया, इनवर्स रिलेशन आ गया। यानी कि जहाँ पे चार्ज ज़्यादा होगा वहाँ स्टेबिलिटी कम होगा और जहाँ पे चार्ज कम होगा वहाँ स्टेबिलिटी ज़्यादा होगा। चार्ज ज़्यादा स्टेबिलिटी कम, चार्ज कम स्टेबिलिटी ज़्यादा, दैट इज इनवर्स रिलेशन मुझे लगता है। सो स्टेबिलिटी और चार्ज में क्या रिलेशन आया, इनवर्स रिलेशन आया। चलिए ये तो बेटा कॉन्सेप्चुअल बातें हो गई, अभी तो आपको VKST बताएंगे ना, पहले कॉन्सेप्चुअली तो बातों को समझो। चार्ज को ये मान के चलो, अब कुछ आपको ऐसे समझाते हैं दूसरे तरीके से। चार्ज को आप ये मान के चलो कि चार्ज एक टेंशन है, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो चाहे वो नेगेटिव चार्ज हो। तो बेटा अगर आपके माइंड में टेंशन है तो को-, कोई भी काम आप अच्छे से नहीं कर पाओगे, तो, तो आप अपने आप को कैसा फील करोगे, अनस्टेबल फील करोगे। तो charge is a tension, charge को आप टेंशन मान के चलो और अगर आपके पास टेंशन है तो आप अपने आप को अनस्टेबल फील करोगे। सो चार्ज मीन्स टेंशन, चाहे वो पॉजिटिव चार्ज हो चाहे निगेटिव चार्ज हो। तो अगर हमें टेंशन होगी तो टेंशन की वजह से हम कोई भी काम अच्छे से नहीं कर पाएंगे और हमारी स्टेबिलिटी कम होगी, हम अपने आप को अनस्टेबल फील करेंगे। अच्छा, अब तो अब हमारी स्टेबिलिटी कम होगी because of tension, tension means charge. तो जब कभी भी चार्ज आए तो ये मान लेंगे ये टेंशन है भाई, बवाल है बवाल। और जब टेंशन और बवाल होता है ना तो फिर हमारी स्टेबिलिटी कम हो जाती है, हम अनस्टेबल हो जाते हैं। वही तो मैंने बताया कि चार्ज और स्टेबिलिटी में क्या रिलेशन, इनवर्स रिलेशन है। ये बात समझ। अच्छा, अब एक चीज बताओ बेटा, तो अगर आपको टेंशन कम करना है तो हम कैसे कर सकते हैं? उस टेंशन को हम डिस्ट्रीब्यूट कर दें, जो हमारे दिमाग में चल रहा है हम चार लोगों को बता दें, फैला दें चारों तरफ, तो हमारा भार कम हो जाएगा, हमारी टेंशन कम हो जाएगी। एकदम प्रैक्टिकल बात बता रहा हूं। तो या तो हम उस टेंशन को डिस्ट्रीब्यूट कर दें, बांट दें, या उस टेंशन को हम कम कर लें। तो अगर टेंशन हमारा कम हो जाए या हम टेंशन को डिस्ट्रीब्यूट कर दें, जो टेंशन एक जगह पे फोकस था अगर हम उसको स्प्रेड कर दें, फैला दें, बांट दें, दो चार लोगों को बता दें, अपने मन की बात मन को हल्का कर लें, तो क्या हमारा टेंशन कम हो जाएगा? और अगर हमारा टेंशन कम हो जाएगा तो क्या हमारी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी? यस, एग्जैक्टली बढ़ जाएगी। तो यानी कि टेंशन को कम करके या बांट कर, डिस्ट्रीब्यूट करके स्टेबिलिटी को बढ़ाया जा सकता है, हम बढ़ा सकते हैं। मीन्स टेंशन चार्ज को एनी हाउ कम करके या डिस्ट्रीब्यूट करके स्टेबिलिटी को बढ़ाना, बढ़ाना होता है। तो अब मतलब समझ गए, सिंपल सी बात है कि चार्ज कहीं पर भी हो, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, टेंशन होता है, और टेंशन को कम करके ही हम स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे। यानी कि जब कभी भी चार्ज की बात आएगी तो चार्ज इज टेंशन, यानी हमें चार्ज को कम कर देना। अगर हमारा चार्ज न्यूट्रलाइज हो रहा है तो स्टेबिलिटी बढ़ेगी, चार्ज कम हो रहा है मीन्स टेंशन कम हो रहा है, तो चार्ज अगर कम, मान लो पॉजिटिव चार्ज है, अगर हम उसको इलेक्ट्रॉन देने लगे, मान लो पॉजिटिव चार्ज है, अगर हम उसको इलेक्ट्रॉन देने लगे बेटा, तो बताओ प्लस चार्ज माइनस चार्ज को लेके कम होने लगेगा कि नहीं, न्यूट्रलाइज होने लगेगा। और अगर चार्ज न्यूट्रलाइज हुआ मतलब टेंशन कम हो रहा है, चार्ज कम हो रहा है, और चार्ज अगर कम हो रहा है तो इसका मतलब स्टेबिलिटी बढ़ रही है। मान लो निगेटिव चार्ज है, मान लो निगेटिव चार्ज है, निगेटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन को हम उससे बाहर निकालने लगे थोड़ा सा, तो इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने से क्या होगा कि उस पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, तो माइनस चार्ज जो उस पर है उस पॉजिटिव चार्ज डेवलप होने की वजह से वो माइनस चार्ज न्यूट्रलाइज होने लगेगा, कम होने लगेगा, टेंशन कम होने लगेगी, और टेंशन कम होगी मतलब चार्ज कम होगा, और चार्ज कम होगा तो फिर स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो अगर प्लस है, पॉजिटिव चार्ज है, और अगर आपने उसको माइनस दे दिया, इलेक्ट्रॉन्स दे दिए, तो बेटा प्लस चार्ज न्यूट्रलाइज हुआ, कम हुआ, चार्ज कम हुआ, टेंशन कम हुआ, स्टेबिलिटी बढ़ गई। माइनस चार्ज है, इलेक्ट्रॉन उससे निकालना शुरू कर दो, विड्रॉ करना शुरू कर दो, तो उसका प्लस चार्ज डेवलप होने लगेगा, वो उस माइनस चार्ज को कम करेगा, चार्ज कम होगा, टेंशन कम होगा, स्टेबिलिटी बढ़ेगी। मुझे लगता है कि ये बात जो मैंने बोली है इसको गांठ बांध लेना। अभी और भी इससे फालतू तरीका आपको और बताऊंगा, पहले बात सुनो जरा ध्यान से। So concept, so this is charge stability. अब आगे थोड़ा सा हम और कुछ बोलना चाहेंगे पहले, फिर कहानी शुरू करेंगे। Concept of charge on electronegativity. So concept of charge on electronegativity, बेटा ये बात मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं क्या, कि अगर negative charge more electronegative element पर प्रेजेंट है तो स्टेबल माना जाता है, अगर negative charge less electronegative element पर प्रेजेंट है तो अनस्टेबल माना जाता है। अगर पॉजिटिव चार्ज, अच्छा अब इसका उल्टा पॉजिटिव चार्ज में हो जाएगा, तो बताओ निगेटिव चार्ज अगर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर है तो स्टेबल है, तो अगर पॉजिटिव चार्ज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे होगा तो क्या हो जाएगा, अनस्टेबल। यानी कि अगर आप एक याद रख लेते हो तो बेटा दूसरा अपने आप हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, जस्ट उसका उल्टा। So positive charge on more electronegative is unstable and positive charge on less electronegative is stable. तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको एक चीज, ये चीज आप हमेशा से यूज करते आए हो तो यूज दिस वन, और जब प्लस की बात आए तो उल्टा मान, उल्टा कर देना। So negative charge on more electronegative, क्योंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो बेटा इलेक्ट्रॉन को खींचता है, वो इलेक्ट्रॉन को अपने पास रखना चाहेगा, तो जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज उस पर होगा वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा। और अगर electronegative element less electronegative है तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर वो है ना, नेगेटिव चार्ज अगर वहाँ पर है तो अनस्टेबल होगा, क्योंकि वो नहीं रखना चाहेगा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव रखना चाहेगा। सिमिलरली पॉजिटिव चार्ज। तो मुझे लगता है आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी। बोलो बेटे, ठीक है। अब देखो कुछ और चीज़ें समझाते हैं हम आपको इसके बाद। <coughs> ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाइएगा जनाब, जरा देखना। अभी मैंने बोला था ना चार्ज क्या होता है बेटा, टेंशन। चार्ज क्या होता है, टेंशन, चाहे वो पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, दिस इज टेंशन। और अगर हमने टेंशन को क्या कर दिया, कम, कम कर दिया, तो स्टेबिलिटी गई बढ़, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो निगेटिव हो, स्टेबल। अच्छा, अगर पॉजिटिव चार्ज है, मतलब पॉजिटिव चार्ज है तो इसको कैसे कम करोगे, जब आप इसको क्या करोगे, मान लो पॉजिटिव चार्ज है आपके पास ये, इसको कम कैसे कर सकते हो, जब आप इसको इधर से ऐसे इलेक्ट्रॉन देने लगो, बताओ बेटे, तो इसको अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे मिलने लगे तो बताओ ये प्लस चार्ज का मैग्नीट्यूड कम होगा ना, ये माइनस इसको न्यूट्रलाइज करेगा, तो इसका टेंशन कम हो जाएगा। टेंशन कम, टेंशन कम मतलब चार्ज कम हो गया, पॉजिटिव चार्ज, कौन सा चार्ज जिसकी आप बात कर रहे हो, पॉजिटिव चार्ज कम हो गया, कम हो गया, स्टेबिलिटी बढ़ गई।
अगर हम निगेटिव चार्ज की बात करें बेटे, तो अब इसकी स्टेबिलिटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है? तो इसको न्यूट्रलाइज करना है, कम करना है। तो निगेटिव चार्ज को कम कैसे करते हो? जब इससे इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने लगो, ऐसे जाने लगे इस तरह से, तो इधर जाएंगे तो यहाँ प्लस चार्ज डेवलप होंगे कि नहीं डेवलप होंगे? इस तरह से, इस तरह से जब इलेक्ट्रॉन आ रहे हो तो यहाँ निगेटिव चार्ज आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो इसको न्यूट्रलाइज करने लगेंगे, और इलेक्ट्रॉन बाहर जाएगा तो इस प्लस चार्ज इस माइनस को न्यूट्रलाइज करने लगेगा, तो यहाँ पर भी टेंशन कम होगा, निगेटिव चार्ज कम होगा और स्टेबिलिटी बढ़ेगा, स्टेबिलिटी बढ़ेगा। बात समझ रहे हो? तो टेंशन को कैसे भी कम कर दो, चार्ज को कम कर दो, स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा। यही सिंपल सा लॉजिक है, किसी भी पूरे organic chemistry में आप बात कर सकते हो, सिंपल सा। अब मुझे एक चीज़ बताओ बेटे, इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप कौन से होते हैं? अब यहीं पे समझ लो भाई, आप प्लस चार्ज को कम करना चाहते हो, जरा देखना, और आप माइनस चार्ज को कम करना चाहते हो, तो आप क्या करोगे? इसको इलेक्ट्रॉन देना चाहोगे, ऐसे इलेक्ट्रॉन दोगे तो माइन, तभी तो माइनस आएगा। अब मान लो अगर पार्शियल दे रहे हो तो पार्शियल नेगेटिव आएगा, या फिर इलेक्ट्रॉन पार्शियली निकालना शुरू कर दो तो इलेक्ट्रॉन अगर ऐसे पार्शियली निकालना शुरू कर दोगे तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहाँ तो बताओ, ये पॉजिटिव चार्ज इस नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करेगा, ये प्लस चार्ज को ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज न्यूट्रलाइज करेगा। इलेक्ट्रॉन आ रहा है इसके पास, इस कैटायन के पास इलेक्ट्रॉन आ रहा है, तो इस प्लस चार्ज को माइनस चार्ज कम कर रहा है, टेंशन कम हो रहा है, चार्ज कम हो रहा है, स्टेबिलिटी बढ़ रहा है। तो बेटा आ रहा है, मतलब ये जो ग्रुप यहाँ पे कोई होगा वो ग्रुप इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो यहाँ पर जो ग्रुप होगा वो क्या होगा? क्या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा, या क्या ये इलेक्ट्रॉन, समझो मैं कहाँ तक कैसे ले जा रहा हूँ आपको, क्या वो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होगा? अब, अब कोई ग्रुप यहाँ पे लगा हुआ है, अब यहां से इलेक्ट्रॉन, भाई अगर इलेक्ट्रॉन इसके पास आ रहा है तो बेटा कहीं से आ रहा होगा ना, किसी ग्रुप से, किसी एटम से आ रहा होगा ना, तो वो जो ग्रुप या एटम होगा वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग होगा। अब यहां से इलेक्ट्रॉन निकाल लो तो अपने आप तो नहीं, नहीं निकाल रहा हो, मतलब कोई ग्रुप या एटम निकाल रहा होगा इसको इलेक्ट्रॉन, जो निकाल रहा होगा क्या वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा? बोलो ना बेटे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा। अगर हम आई इफेक्ट की बात करें तो बेटा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कौन से ग्रुप होते हैं? प्लस आई ग्रुप होते हैं। और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन से ग्रुप होते हैं? माइनस आई ग्रुप होते हैं। यानी कि अगर आप कैटायन की स्टेबिलिटी बढ़ाना चाहते हो तो अगर आप उसको प्लस आई ग्रुप लगा दो तो उसका स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा। एनायन की स्टेबिलिटी बढ़ाना चाहते हो तो आप माइनस आई इफेक्ट ग्रुप लगा दो, उसका स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा। लॉजिक समझे क्या बेटे? लॉजिक समझे क्या? देखो एकदम लॉजिकल चीज, एकदम कॉन्सेप्चुअल चीज आपके सामने रख रहा हूं कि नहीं रख रहा हूं बेटा, एकदम जबरदस्त तरीके से बोलो बेटे। तो अब जरा देखो वही चीज मैं आपको यहां पर दिखाना चाहता हूं। देखो जरा सा, अगर आप कैटायन की बात करो बेटे, कैटायन की बात करो, अभी मैंने क्या दिखाया कि अगर कैटायन है तो कैटायन को इलेक्ट्रॉन दोगे तो इलेक्ट्रॉन दोगे तो कौन से electron donating group, electron donating group कौन से होते हैं? प्लस आई ग्रुप होते हैं। जरा देखो तो stability of cation is directly proportional to plus I group. भैया कैटायन था और आपने यहाँ पर electron donating group, plus I मतलब कौन सा? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। ये आपका minus I electron withdrawing group होता है, minus I electron withdrawing group, plus I electron donating group. समझो बात को आप जरा सा। अब बताओ बेटा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ये तो ये डोनेट कौन? प्लस आई कर रहा है, ठीक है, तो स्टेबिलिटी बढ़ रही है।
लेकिन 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 अगर आप यहाँ पर इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दो तो बेटा ये क्या करेगा, समझना क्या इससे इलेक्ट्रॉन, अच्छा ये तो जब डोनेट करो तो इसको पार्शियल नेगेटिव मिल रहा है, इसको न्यूट्रलाइज कर रहा है, बट अगर आप उसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग लगा दो, और करके कर रहा हूँ, या दोनों भी हो सकते हैं, वो चेक करेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग लगा दो बेटा इलेक्ट्रॉन जा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन जब इधर की तरफ जा रहा है तो बेटा यहाँ पर पार्शियल प्लस आ जाएगा। बताओ बेटा प्लस चार्ज था और प्लस आ गया, अरे भैया चार्ज बढ़ जाएगा, टेंशन बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी कम हो जाएगा। तो बेटा बताओ ये जो माइनस आई ग्रुप का स्टेबिलिटी उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। लॉजिक समझे भाई, खींचा इलेक्ट्रॉन बेटा आपने, तो यहाँ पार्शियल प्लस आया, प्लस था और प्लस आ गया, तो चार्ज बढ़ गया ना, और चार्ज बढ़ गया तो स्टेबिलिटी घट जाएगा, तो यहाँ पर स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाएगा। तो बताओ बेटे ये जो कैटायन था उसका स्टेबिलिटी प्लस आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और माइनस आई के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। सिमिलरली एनायन की बात करें अगर हम, अब इस पर माइनस चार्ज है बेटे, अब अगर आपने क्या कर दिया, इससे इलेक्ट्रॉन खींचना, मतलब आपने कोई यहाँ पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा लिया, मतलब माइनस आई ग्रुप लगा लिया, तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो पार्शियल प्लस आएगा। बताओ ये पार्शियल प्लस इस माइनस को कम करेगा ना, प्लस माइनस न्यूट्रलाइज होगा, कम होगा ये माइनस चार्ज, मतलब ये टेंशन को कम करेगा, टेंशन को कम करेगा तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। समझ लो और सुन लो सारे लॉजिक, फिर हम आपको एकदम जस्ट सिंपल VKST देखो नीचे लिखा हुआ है, वो हम बताएँगे आपको। पहले लॉजिक, लेकिन पहले पहले तो ओरिजिनल लॉजिक क्या है वो समझो पहले, सिंपल, ठीक है। अच्छा दूसरा बेटे, अगर आप यहाँ पर इसको इलेक्ट्रॉन ऐसे दो और करके लिख रहे हो तो बेटा इलेक्ट्रॉन देने का मतलब पार्शियल नेगेटिव चार्ज, तो भैया नेगेटिव था और नेगेटिव आ गया, चार्ज बढ़ गया, और चार्ज बढ़ गया तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगा, घट जाएगा। यानी अगर आप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी प्लस आई ग्रुप दे रहे हो तो बेटा वो स्टेबिलिटी को क्या करेगा, यहाँ पर स्टेबिलिटी को डिक्रीज कर रहा है तो इंक्रीज, ये स्टेबिलिटी को क्या करेगा बेटे बताओ, है ना, डिक्रीज कर देगा। तो देखो जरा सा, एनायन के लिए माइनस आई जब बात कर रहे हो तो बेटा स्टेबिलिटी बढ़ रहा है। सो स्टेबिलिटी ऑफ एनायन या negatively charge species is directly proportional to minus I and inversely proportional to plus I. बेटा ये कहने की बातें हैं, सुन लो पहले, ये लॉजिकल चीज़ें हैं, है ना। अब अगर ये नहीं बताता मैं आपको तो आप बोलते सर क्या है। अगर आप एक चीज़ ध्यान से देखो, अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ VKST कैसे बनाया मैंने, वो आप देखो जरा सा। मैंने बोला कि लाइक लाइक है तो हमेशा स्टेबिलिटी बढ़ेगा और लाइक अनलाइक है तो हमेशा स्टेबिलिटी घटेगा। अब जरा ध्यान देना, लाइक लाइक है तो स्टेबिलिटी बढ़ेगा, लाइक जैसे, जैसे कि प्लस प्लस या माइनस माइनस स्टेबिलिटी हमेशा बढ़ेगा किसी का भी, और अगर प्लस माइनस या माइनस प्लस है, लाइक अनलाइक है तो स्टेबिलिटी घटेगा। जरा देखो कैसे, अभी देख लो जरा सा, आपके सामने रिजल्ट है, दिखा दे रहा हूं आपको। देखो खतरनाक VKST आपके सामने, बताओ क्या बेटा ये पॉजिटिव चार्ज था, क्या यहाँ प्लस आई है, स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो क्या ये लाइक है प्लस प्लस, देखो और देखो इसकी स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, प्लस आई बढ़ेगा स्टेबिलिटी बढ़ेगा, यानी देखो लाइक लाइक बढ़ रहा है, और देखो लाइक और अनलाइक, अरे भाई साहब लाइक और अनलाइक, यानी अगर इधर पे प्लस है और इधर माइनस आ गया तो स्टेबिलिटी तो घट रहा है। यहां जरा देखिए ये है एनायन, और देखो यहां पर माइनस और यहां पर भी माइनस है, एनायन का स्टेबिलिटी माइनस आई बढ़ा रहा है और इस एनायन की स्टेबिलिटी प्लस आई घटा रहा है। तो बेटा बताओ लाइक लाइक देखो प्लस प्लस बढ़ गया, plus minus inverse relation, minus minus बढ़ गया, माइनस प्लस इनवर्स रिलेशन। अरे भाई साहब तो काहे का ये खतरनाक बवाल यूज करने वाले हो, क्या सिंपल आप ये VKST यूज नहीं कर रहे?
तो ये सारी चीज़ें ऑब्जर्वेशन से आती हैं बेटे, है ना। अब देखो उसका तगड़ा इफेक्ट अभी आपको समझाएंगे हम कैसे कैसे चेक करेंगे, वो सब चीज़ें आपको बताएंगे अब हम, ठीक है। तो इस तरह से बेटा आपने क्लियरली देख लिया ये चीज़, क्या देख लिया कि भैया अगर लाइक लाइक है तो स्टेबिलिटी बढ़ेगा, और अगर लाइक अनलाइक है तो स्टेबिलिटी क्या होगा बेटे, घटेगा। अब इसको हम, अब देखो जितना भी मैंने अभी तक बोला है बेटे, अब टाइम आ गया कि उन सब चीज़ों को हम अप्लाई करें और सिखाएं आपको। तो अब प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ उन सब चीज़ों को सीखते हैं बढ़िया तरीके से। ओके बेटे, अब इसका मस्त ज़बरदस्त वाला बेटा एप्लीकेशन देखते हैं। मैंने आपको सिखाया था ना अभी कि EDE कहाँ पर यूज हो सकता है, कहाँ पर यूज नहीं हो सकता, वो तो आपने देख लिया। अब कैसे यूज होगा वो देखते हैं। और बेसिकली हम आई इफेक्ट की बात करें तो आई इफेक्ट से ही रिलेट करके आपको समझाएंगे। तो वही सारे एग्जांपल्स पहले मैंने आपको ये दिखाया कि कहाँ पर आप EDE यूज कर सकते हो, कहाँ पर नहीं कर सकते हो। फिर हमने ये बताया कि भाई प्लस आई क्या करेगा, माइनस आई क्या करेगा, स्टेबिलिटी को कैटायन की या एनायन की। फिर फाइनली हमने एक रिजल्ट बोल दिया कि भैया लाइक लाइक स्टेबिलिटी बढ़ाएगा, और जितने ज़्यादा लाइक होंगे उतने ज़्यादा स्टेबिलिटी बढ़ेंगे, और जितने लाइक अनलाइक होंगे उतना ही ज़्यादा स्टेबिलिटी घटेगा। ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं बेटा आपको और बोलना चाहता हूँ। मान लो कोई एक पावरफुल है ना, कोई एक पावरफुल इंसान है, एकदम पावरफुल, तो अगर वो किसी चीज को बढ़ाएगा तो खतरनाक तरीके से बढ़ा सकता है, और अगर वो किसी चीज को घटाएगा तो बहुत खतरनाक तरीके से घटा भी सकता है, राइट। तो अगर कोई भी पावरफुल है बहुत ज्यादा, यानी एक ऐसा ग्रुप जिसका इफेक्ट तगड़ा है, जैसे हम प्लस आई की बात कर लें, है ना, तो उसमें सबसे पहला सी एच टू माइनस था, सबसे स्ट्रॉन्ग प्लस आई पावर होता है उसका, यानी कि अगर वो स्टेबिलिटी बढ़ाएगा तो खतरनाक बढ़ाएगा, और अगर घटाने पर लग गया, यानी बढ़ाने पर लग गया तो स्ट्रीम लेवल तक बढ़ा देगा, घटाने पर लग गया तो स्ट्रीम लेवल तक घटा देगा। तो जो जा-, जितना ज़्यादा पावरफुल है, अगर वो बढ़ाएगा तो खतरनाक बढ़ाएगा, बहुत बढ़िया से बढ़ाएगा, और घटाने पर लग गया तो खतरनाक घटाएगा। जैसे कि अगर हम माइनस आई की बात कर लें तो उसमें एन एफ थ्री प्लस था, तो अगर वो किसी भी क-, सब्सटेंस की स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा अगर, तो खतरनाक बहुत अच्छे लेवल तक बढ़ाएगा, अगर घटाएगा तो बहुत अच्छे लेवल तक घटा भी देगा। दोनों चीज़ें हैं, बढ़ेगा तो खतरनाक बढ़ेगा, घटेगा तो खतरनाक नीचे एकदम डाल देगा, राइट। अब सुनो, इन्हीं सारे ऑब्जर्वेशन, सारी बातों से अब हम बात करते हैं और चेक करते हैं। और अब देखो बेटा, इसके बाद अब मजे करो, है ना, जो चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, अब जरा एकदम ध्यान से बहुत बढ़िया मस्त तरीके से देखो और आप आनंद लो उस चीज़ का। तो पहले तो आप ये क्वेश्चंस देख लो, कुछ क्वेश्चंस आपके सामने, या आप, अ, चाहो तो एक बार इनको मैं आप देख सकते हो स्क्रीनशॉट या जैसा भी है, क्योंकि इनको हम फिर अभी डिस्कस करेंगे। चार क्वेश्चन ये आपके सामने, फिर नेक्स्ट हम आपको क्वेश्चंस पहले दिखा दें कि अभी क्या क्या आपको कराने जा रहे हैं, देख लो। यहाँ से आपका जो जो मैंने बोला है सब कुछ लगा दूंगा, सब कुछ लगा दूंगा, और देखो चुटकी में ना सॉल्व करा दिया तो बताना आप। ये देख लो, ये देख लो आप। और प्लस आई इफेक्ट सीरीज का मैंने आपको VKST बता रखा है, माइनस आई इफेक्ट सीरीज का VKST बता रखा है, अब ये नहीं होना चाहिए कि कंपाउंड आपको दिखे तो और आपको सोचने में टाइम लगे कि भाई कौन सा प्लस आई कौन सा माइनस आई। आपको ये भी पता होना चाहिए, देखो आपको मैं प्लस आई माइनस आई देखना पहचानना सिखाया सब कुछ, उसका उसका ऑर्डर भी बता दिया कि अगर चार है तो उसमें से पावरफुल कौन है, वीक कौन सा, सारी चीज़ें पता है। तब ये चूंकि मैं आपको पहले करा चुका हूँ, ये आपको पता है, तो उसके बेसिस पे हम काम आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये थर्टीन एग्जाम्पल्स हैं जो हमें सॉल्व करना है। तो शुरू किया जाए इनको सॉल्व करना। तो चलिए पहले एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। देखिए write stability order of following compounds. देखिए जनाब, पहला है, क्या यहां पर हम कैटायन की बात कर रहे हैं? देखो इसकी कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी की बात हो रही है। अच्छा बेटा एक चीज बताओ, क्या यहां पर इससे तीन कार्बन लगे हुए हैं, तो क्या हम इसको बोल सकते हैं कि ये थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है? तो क्या यहां पर इस कार्बन से दो कार्बन लगे तो क्या हम इसको बोल सकते हैं कि टू डिग्री कार्बोकैटायन है? क्या हम यहां से इस कार्बन से एक ही कार्बन लगा है तो क्या हम बोल सकते हैं इसको वन डिग्री कार्बोकैटायन है? और क्या हम इसको मिथाइल कार्बोकैटायन बोल सकते हैं? और सिंप्लिसिटी के लिए चाहो तो आप जीरो डिग्री बोल दो, हालांकि जीरो डिग्री का कोई मतलब नहीं होता है, बट आप हो सकता है आप बोल सकते हो zero degree methyl carbocation. Carbon पर प्लस चार्ज कार्बोकैटायन, चूंकि तीन कार्बन लगे थ्री डिग्री, दो टू डिग्री, वन डिग्री, यानी कि स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन हो जा रहा है। देखो जरा सा कैसे, क्या बेटा लाइक लाइक वाली बात करें, बताओ ये तीन सी एस थ्री है, क्या ये भी प्लस आई देगा? यस। क्या ये भी प्लस आई देता है? यस। ये भी प्लस आई देता है? यस देता है। अच्छा ये प्लस है और प्लस यानी लाइक यानी स्टेबिलिटी बढ़ रहा है, सुनना। अब ये भी प्लस आई देगा, अल्काइल ग्रुप ये भी प्लस आई देगा, समझ लेना बेटे बात को, हाइड्रोजन छोड़ दिया करो, ठीक है। और यहां पर भी प्लस है तो लाइक लाइक है, स्टेबिलिटी बढ़ेगा, समझ लो बेटा। अब ये देखो सी एस थ्री लगा तो प्लस है, तो बेटा बताओ ये प्लस इस प्लस की स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, बात समझ रहे हो। और यहां पर क्या है कि तीन हाइड्रोजन लगे हैं और ये प्लस चार्ज, हाइड्रोजन सबसे लास्ट में आता है, ठीक है। तो हालांकि ये प्लस आई माइनस आई दोनों स्केल में लिया जाता है, इसका जीरो लिया जा रहा है, तो ये सबसे लास्ट में है, छोड़ो उसको। अच्छा एक चीज बताओ बेटे, यहां पे प्लस लाइक लाइक याद है ना, लाइक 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 लाइक, यानी यहां पर प्लस प्लस का केस बन रहा है, प्लस प्लस का केस बन रहा है। तो लाइक लाइक हमेशा स्टेबिलिटी को अब भूल जाओ कि प्लस आई माइनस, सीधे सीधे आप प्लस पहले लिख लो कौन सा इफेक्ट है, प्लस आई या माइनस आई। अब बेटा बताओ प्लस आई है, यहां पर स्टेबिलिटी बढ़ा, प्लस प्लस स्टेबिलिटी बढ़ा, प्लस प्लस स्टेबिलिटी बढ़ा। अब बेटा बताओ ज्यादा लाइक्स है ना, यहां भी प्लस, यहां भी प्लस, यहां भी प्लस, तो लाइक लाइक स्टेबिलिटी बढ़ाता है, plus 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 plus, यहां पर तीन प्लस आई ग्रुप लगे हैं, तीन लाइक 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 हैं, तो बेटा बताओ क्या इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी? यहां पर दो है तो उससे उससे थोड़ी सी कम होगी और ये उससे कम होगी। अब बेटा बताओ सबसे ज्यादा स्टेबल कौन होगा यहाँ पर? ए, उससे कम बी, उससे कम सी, और ये इसके साथ नॉर्मल कुछ नहीं हुआ, यहाँ तीनों में बढ़ता रहा या ऐसे न्यूट्रल रहा तो ये थोड़ा बहुत एच बढ़ा देगा, ये कुछ इस तरह से रह जाएगा। बात समझ में आ गई क्या बेटे, है ना? तीन प्लस आई, भाई प्लस आई क्या करता है, कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को बढ़ाता है। अब तीन प्लस आई लगे हैं तो ये भी बढ़ा रहा है, ये भी बढ़ा रहा है, ये भी बढ़ा रहा है, तो सबसे ज्यादा ये बढ़ जाएगा। या आप ऐसे कह सकते हो कि प्लस प्लस बढ़ा, प्लस प्लस बढ़ा, प्लस प्लस बढ़ा, सबसे ज्यादा बढ़ गया तीन, प्लस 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 बढ़ा, प्लस प्लस बढ़ा, तो भाई सबसे ज्यादा ये बढ़ा। यानी कि आप ये कह सकते हो कि जो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन, अगर हम स्टेबिलिटी ऑफ यहां पे कार्बोकैटायन भी लिख दें तो क्या हम ऐसे बोल सकते हैं क्या, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, जरा समझना, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन अभी आपको फिजन में ये सब समझाएंगे इसको डिटेल में कि कार्बोकैटायन होता क्या है। अभी तो एग्जांपल समझो पहले, ईडी। अच्छा ईडी यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते बेटा? ये तो, ये तो, ये तो ध्यान ही नहीं दिया आपने। यस, तीन बॉन्ड है, sp2, यहाँ भी sp2, यहाँ भी sp2, यहाँ भी sp2, सेम एटम है, तो same atom with same hybridization, yes you can use ED. ये जरूर ध्यान देना, इसको मत भूलना। और ईडी में प्लस आई की बात हो रही है तो हम प्लस आई की बात करें, आगे हम आपको और समझाएंगे। तो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी क्या होगा? 3 degree, 2 degree, 1 degree and then 0 degree means methyl, means methyl carbocation. So this is the stability order of carbocation. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अब थोड़ा सा और तेजी से काम करेंगे, जरा बताना मुझे, इसकी बात करें। अब ये कार्बोनाइन बेटे माइनस है, कार्बोनाइन है, कितने, कितने डिग्री का देखो, 3 डिग्री का है। कितने डिग्री का देखो, 2 कार्बन है, 2 डिग्री का है। कितने डिग्री का देखो, एक ही कार्बन इससे लगा है, 1 डिग्री का है। और ये सिंपल मिथाइल का कार्बोनाइन है। चलिए क्या ये प्लस है, क्या ये प्लस, पहले बताओ, plus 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 minus, like unlike हो गया ये। आप समझना कैसे, देखो जो VKST लगाओ, सिंपल VKST लगाओ, कुछ दिमाग नहीं लगाना है आपको, सिंपल। पर बताओ क्या इस प्लस माइनस से घटा, फिर से ये प्लस आई होता है, प्लस माइनस घटा, फिर से प्लस आई होता है, प्लस माइनस घटा, भैया ये घटा रहा, ये घटा रहा, ये घटा रहा, अनलाइक घटाएगा, अनलाइक घटाएगा, अनलाइक घटाएगा, क्या ये खतरनाक तरीके से ऐसे घट जाएगा? अच्छा यहाँ पर ये देखो प्लस आई होता है, अब ये ग्रुप आपको पता होना, alkyl groups plus I group होते हैं, इसने घटाया, इसने घटाया, यहाँ पे 3 ने घटाया, 3 घटा रहे थे, यहाँ 2 घटा रहे हैं, घटा, यहाँ पर एक है प्लस आई, तो प्लस माइनस एक घटा, यानी सब। अब इसमें क्या है बेटा, सिंपल, इसमें कुछ नहीं हो रहा, न्यूट्रल है ये, ऐसे ही है मिथाइल। अब बताओ बेटा, तो आप बताओ ये सबसे ज्यादा घट गया, उससे ये आपको सामने दिख रहा है, तो सबसे लीस्ट कौन हो गया, ए हो गया, सबसे लास्ट में ए चला गया। अच्छा एक बताओ, ये घटा, ये घटा, ये घटा, इसका कुछ नहीं हुआ, मतलब स्टेबिलिटी डी का सबसे ज्यादा है क्योंकि घट नहीं रहा है, ये तीनों तो घट रहे हैं, यानी कि डी सबसे पहले आ गया। अब बेटा बताओ ए फिर, फिर सबसे लीस्ट हो गया, बोलो बेटा, तो ये सबसे कम हो गया, उससे थोड़ा सा ज्यादा आपका बी होगा स्टेबल, उससे थोड़ा सा ज्यादा आपका सी होगा, और ये कुछ इस तरह से ऑर्डर आएगा। यानी कि अगर हम स्टेबिलिटी ऑर्डर की बात करें यहाँ पर कार्बोनाइन की, सो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनाइन, बेटा क्या समझ में आ रहा है, क्या बेटा समझ में आ रहा है सभी को कि किस तरह से कहानी चल रही है? सिंपल लाइक लाइक अनलाइक, समझ गए ना कहानी किस तरह से। तो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनाइन की बात करें तो सबसे ज़्यादा ये डी, ये आपका 0 डिग्री था, ये देखो सी देखो आपका 1 डिग्री था, ये देखो आपका 2 डिग्री, ये आपका 2 डिग्री था, देखो बी, बी आपका 2 डिग्री था बेटे, देखो 2 डिग्री, और ये आपका ए 3 डिग्री था। तो इसका जो ऑर्डर होगा क्या होगा, 0 डिग्री मीन्स मिथाइल कार्बोनाइन, उसके बाद फिर क्या होगा बेटा 1 डिग्री, फिर 2 डिग्री और फिर 3 डिग्री। ये आपके सामने है स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोनाइन। बोलो बेटे है कि नहीं है? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब फटाफट देखो बेटा, ये प्लस है, ये फ्लोरीन है, माइनस आई होता है, ये ओ माइनस है, याद करो प्लस आई देता है, और ये सी एच थ्री है, प्लस आई देता है। इस पे फोकस करें आप और आप खुद देखें बेटा, लाइक लाइक अनलाइक देखो बेटा, ये अनलाइक हो गया घटा, ये लाइक हो गया बढ़ा, यहां पे देखो ये, ये चार्ज मत देखना, ये प्लस आई ग्रुप है, ये आपको यहां से कंपेयर करना होता है। ये देखो प्लस माइनस घटा, प्लस प्लस बढ़ा, प्लस प्लस बढ़ा, अरे भाई साहब तो इसमें से एक चीज बताओ बेटा, घट कौन सा रहा है, ये वाला, इसका मतलब जो ए है वो तो लास्ट में चला गया। अब बात आती है इन दोनों में, तो हमने कहा था ना कि जो ज्यादा पावरफुल है अगर वो बढ़ा रहा है तो ज्यादा बढ़ाएगा, और अगर वो घटा रहा है तो ज्यादा घटाएगा। तो भैया बताओ ओ माइनस और सी एच थ्री माइनस में, याद करो प्लस आई का सबसे पहले सी एच टू माइनस था, C no, C no, N H minus, O minus, C O minus, फिर थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री, फिर जीरो डिग्री, फिर ट्रिटियम, फिर ड्यूटेरियम, फिर हाइड्रोजन। ये आपका प्लस आई का पावर था। तो बता इसमें इन दोनों में पावरफुल कौन है, ये आपका सी एस, ये आपका यहाँ पर सी एच थ्री है, देखो यहाँ पर आपका सी एच थ्री यहाँ पर था, और ये आपका सी एच थ्री और ये देखो ओ माइनस, ये ओ माइनस, तो ज्यादा पावरफुल ये है। अब पावरफुल बढ़ा रहा है तो खतरनाक बढ़ाएगा, अगर ये घटाता तो खतरनाक घटाता। तो बताओ बेटा इन दोनों में ये ज्यादा पावरफुल है और बढ़ा रहा है तो ज्यादा बढ़ा देगा, यानी बी और सी में बी ज्यादा हो जाए, है ना, सॉरी ए सबसे लास्ट में गया ना यहाँ पर, दिस इज माई मिस्टेक बेटे, I am sorry and I must be sorry to say sorry, right. ये समझ में आ गया आपको कि भाई ए तो घटा, अब बी और सी में दोनों बढ़ रहे हैं तो बी ज़्यादा, ये ज़्यादा पावरफुल प्लस आई है तो ज़्यादा बढ़ा देगा, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया आपका बी देन सी। लीजिए कहानी खत्म, आगे बढ़े, चलिए इसकी बात करते हैं। अच्छा ये चौथा नंबर सेम है क्या, तीसरा और चौथा सेम हो गया, एनीवे चलो कोई बात नहीं, सेम हो गया तो पांचवें पे चलते हैं। पांचवें आई इफेक्ट और डिस्टेंस में क्या रिलेशन था, इनवर्स रिलेशन था। आई इफेक्ट और डिस्टेंस में कैसा रिलेशन था, इनवर्स रिलेशन था। डिस्टेंस बढ़ने से आई इफेक्ट यानी ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हो रहा था, याद करो आप। पहले तो ये बताओ क्या ये माइनस आई है, यस ये माइनस आई है, ये माइनस आई है। अनलाइक हुआ ना प्लस माइनस, ये भी घटा, अब जरा देखना ये भी घटा, अनलाइक ये भी घटा, अनलाइक ये भी घटा, अनलाइक। बेटा अब बताओ बहुत सिंपल चीजें हो गई कि नहीं हो गई एकदम आपके लिए। अच्छा एक चीज बताओ बेटा, ज्यादा पास में है तो ज्यादा इफेक्ट डालेगा, जैसे जैसे उसका दूर जाता जाएगा, डिस्टेंस बढ़ता जाएगा तो इफेक्ट कम होता जाएगा। देखो ना आई इफेक्ट और डिस्टेंस में इनवर्स रिलेशन है। चलिए पानी पीजिए, हर चीज आपको मैं दिखा दे रहा हूं। ज्यादा पास में ज्यादा इफेक्ट होगा, दूर जाएगा इफेक्ट कम होता चला जाएगा, क्योंकि डिस्टेंस और आई इफेक्ट में इनवर्स रिलेशन है। चलिए अच्छा ये ग-, क्या कर रहा है बेटा, घटा रहा है और ज्यादा पास में है तो ज्यादा इफेक्ट डालेगा, मतलब ज्यादा घटाएगा। ये लीजिए जनाब, थोड़ा सा दूर हुआ, घटा रहा है, बट इसके रिस्पेक्ट में उतना नहीं घटा पाएगा क्योंकि इफेक्ट कम हो गया दूर जाने से।
अब बेटा ये एकदम दूर हो गया तो घटा तो रहा है, बट ये उतना नहीं घटा पाएगा जितना ये। तो इस तरह से डिस्टेंस बढ़ने से इफेक्ट, भाई देखो पहले तो आप ये देखो अनलाइक है, घटा घटा घटा, फिर ज़्यादा पास में ज़्यादा इफेक्ट डालेगा, घटा रहा है, ज़्यादा पास में ज़्यादा घटा देगा, दूर हुआ थोड़ा कम घटा पाएगा, और दूर हुआ और कम घटा पाएगा। तो सबसे ज़्यादा डिक्रीज कौन हो गया, ए। तो अगर हम कंपैरिजन करें तो बेटा ये सबसे कम ये और सबसे ज़्यादा स्टेबल ये हो गया। डिक्रीज देख लो ना, ये तो सबसे ज़्यादा डिक्रीज हो गया तो ए लास्ट में चला जाएगा। और ये देखो सब, तो यानी C B A, this is the answer. चलिए आगे बढ़ें। आनंद आ रहा है, मजा आ रही है, मजा ही मजा हो रहा है। चलो देखो ये माइनस आई, अरे भाई साहब ये लीजिए जनाब, हर चीज़ आपके क्लियर कर दूंगा अभी मैं। देखो ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस। अब बताओ लाइक लाइक, अरे भाई साहब लाइक लाइक इधर लिख दो ना, लाइक लाइक ठोको लाइक, जय महाकाल, लाइक लाइक बढ़ा रहा है, ये लीजिए बढ़ा, बढ़ा रहा है। अच्छा ज़्यादा पास में है तो क्या ज़्यादा बढ़ा देगा? यस बढ़ा रहा है, और अगर ज़्यादा पास में तो ज़्यादा इफेक्ट डालेगा, ज़्यादा बढ़ा देगा। ये भी बढ़ा रहा है लेकिन थोड़ा सा दूर हुआ तो उसके रिस्पेक्ट में थोड़ा कम बढ़ा पाएगा। और बेटा बताओ और दूर हो गया तो बढ़ा तो रहा है, लाइक लाइक है, लेकिन उतना नहीं बढ़ा पाएगा। तो बेटा बताओ कहानी समझ में आ रही है क्या? सबसे ज़्यादा कौन हो गया? ए बी सी। अब गोली मारो ना कि प्लस आई क्या करता है, माइनस आई क्या करता है, लाइक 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 अनलाइक, कहानी खत्म। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए देखिए अब यहां पर है प्लस, ये प्लस, ये प्लस, ये प्लस। अब बताओ ये होता है माइनस आई, सी एन भी होता है minus I, foreign country, foreign, four N, N F three plus, N R three plus, N H three plus, N O two, उसके बाद सी एन, और ये भी आपका माइनस आई। अब बेटा बताओ अनलाइक, लाइक अनलाइक हो गया ये तो, लाइक अनलाइक, ये VKST में मजा आ रही है बेटे, VKST में मजा आ रही है, तो लाइक अनलाइक घटाया घटाया, ये भी घटाया, ये भी घटाया, like unlike, like unlike, like unlike, like unlike घटाया। अच्छा आप बताओ बेटा, हमने कहा था ना कि घटा रहा है, लेकिन अगर जो ज़्यादा पावरफुल है वो ज़्यादा घटा देगा। तो भैया ऑर्डर क्या था? सबसे पहले एन एफ थ्री प्लस था, फिर एन आर थ्री प्लस था, फिर आपका एन एच थ्री प्लस था, फोर एन, और कंट्री से साइनाइड आ गया था। ये लीजिए सबसे ज़्यादा पावरफुल ये है, तो ये घटा रहा है ना बेटे, और सबसे ज़्यादा पावरफुल है तो क्या खतरनाक घटा देगा। ये लीजिए जनाब, ये मरा, खटाक से नीचे फेंका। सेकंड नंबर पे कौन सा आएगा बताओ? एन ओ टू। देखो ये घटा रहा है, इससे ज़्यादा पावरफुल है तो काफ़ी हद तक ये भी घटा देगा। अब इन तीनों में सबसे लीस्ट पावरफुल ये है, तो ये घटा तो रहा है, अब उतना नहीं घटा पाएगा। तो बताओ बेटा सबसे ज़्यादा ए घट गया, यानी ए कहाँ गया? सबसे लास्ट में। सबसे कम कौन घटा? ये ए ए ए हो गया बेटे, ए बी और सी। समझ है ना, समझ लेना बेटे, कुछ हुआ है गड़बड़, कुछ आगे भी मैं सही कर दूंगा, ठीक है। चलो, क्या पीछे भी ऐसे ही था जब क्वेश्चंस दिखा रहे थे? सही कर लेना बेटा, है ना, ए बी सी डी लिख लेना आप, अगर वैसे मैं चेक कर लूँगा, है ना, चलो अभी चेक कर लूँगा बेटा। बताओ तो सबसे लास्ट में कौन चला गया? सी चला गया।
अच्छा बेटा, है ना, और सबसे कम कौन घटा, ये, यानी कि सबसे ज्यादा स्टेबल भी है आपका। ऐसे एरो के फॉर्म में लिख लो ना, ये सबसे लास्ट में, उससे जस्ट पहले ये, तो देखो सी सबसे लास्ट में, उसके जस्ट पहले ए, फिर उसके बाद फिर बी आ गया। ये this stability order. No next, no next question, next question, इसको भी एबीसी कर लो। ये कैसे हो गया, ये कैसे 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 हो गया भाई, क्या करते हैं जनाब आप, क्या करते हैं जनाब आप, समझते नहीं है बात को, निकल पड़ते हैं रात को, फिर बोलते हैं अंधेरा है, डर लग रहा है। चलिए ये माइनस है, ये माइनस है, ये माइनस है, बेटा बताओ ये है माइनस आई, ये है माइनस आई, अरे भाई साहब ये भी है माइनस आई, लाइक लाइक, अरे गजब, लगाओ VKST लाइक लाइक। तो भैया लाइक लाइक क्या करेगा, बढ़ाएगा, लाइक लाइक बढ़ाएगा, लाइक लाइक बढ़ाएगा। इसमें सबसे ज्यादा पावरफुल तो ये था। अब अरे अब देखो, देखो बेटा समझो समझो क्या बोल रहा था आपने कि अगर पावरफुल है वो घटाने में लग गया, मतलब पावरफुल अगर बिगाड़ने में लग गया तो रोड पे ला देगा, पावरफुल अगर बनाने में लग गया तो आसमान में चढ़ा देगा। तो देखो ये पावरफुल था और अनलाइक था, तो घटा रहा तो एकदम खतरनाक घटा दिया था। अब जरा देखो नेक्स्ट मैं आपको क्या बोलना चाह रहे हैं कि पावरफुल है और देखो लाइक अनलाइक है, सॉरी कहां गया, लाइक लाइक, हाँ लाइक लाइक है, देखो ये, हाँ देखो गड़बड़ नहीं करना, ये आप आई पे देखना है, है ना, लाइक लाइक है और सबसे पावरफुल ये, तो बेटा लाइक लाइक बढ़ाएगा और खतरनाक बढ़ाएगा, क्योंकि बढ़ाने में लग गया तो आसमान में चढ़ा देगा, चढ़ा दिया आसमान में, देखो ये खटाक से पहुंचा। अब इन दोनों में ज़्यादा पावरफुल कौन है, सी एन, एन ओ टू है, तो एन ओ टू बढ़ा रहा है तो लाइक लाइक बढ़ाएगा तो ये भी बढ़ाएगा, बट एन एफ थ्री से ज़्यादा नहीं बढ़ा पाएगा। और बेटा सबसे कम ये बढ़ा पाएगा, ये भी बढ़ा रहा है बट सबसे कम ये, तो सबसे ज़्यादा कौन है, सी। देन क्या आया बेटा फिर बताओ, ए, देन क्या आया, बी। कहानी क्लियर ना बेटे, कहानी क्लियर ना बेटे, अरे बोले बेटा, अरे बोले कुछ तो बोले जनाब, कुछ तो बोले। ये है देखो, ये है प्लस, ये है प्लस, ये है प्लस, ये है प्लस। अब बताओ, अच्छा एक चीज़ और देखते जाओ सब में फटाफट, ईडी हम लोग लगाते जा रहे हैं ना, मैं समझा चुका था वैसे, फिर भी देखो कार्बन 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 हाइब्रिडेशन यहाँ भी एस पी थ्री हमने निकाला था, sorry S P two, S P two, S P two, same atom same hybridization, ED can be applied ना। Carbon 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 carbon, hybridization यहाँ पर वन टू थ्री और एक lone pair, S P three, S P three, S P three, S P three, same atom same hybridization, ED can be applied. ये गाड़ी गड़बड़ ना करें बेटे आप, ठीक है। तो ये हो गया आपका कौन सा, ये वाला सेकंड, थर्ड पे देखो, थर्ड पे यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, और दो दो हाइड्रोजन लगा लेना, वैलेंसी पूरी कर लेना। तो यहाँ भी एस पी टू, यहाँ भी एस पी टू, यहाँ भी S P two, same atom same hybridization, ED can be applied. ये बता चुका हूँ मैं आपको, ये मैं आपको बता चुका हूँ, है ना। आगे देखो, तो यहाँ तक हो गया ना, और ये चौथा सेम हो गया था। अब यहाँ पर बताओ बेटे, इसकी स्टेबिलिटी की बात कर रहे हो आप, कार्बोकैटायन की, तो आप इसको देखोगे ऐसे नहीं कहीं भी देखने लगो, किसको देखना है वो भी पता होना चाहिए ना। कार्बन बेटा बताओ, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, सेम एटम और हाइब्रिडेशन भी निकालोगे सेम आएगा, बता चुका हूँ आपको ऑलरेडी पहले। So ED can be applied, ये भी तो देखो सिक्स पे आ जाओ, कहाँ गया सिक्स, सिक्स, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, सेम एटम और कार्बन आयन है, एस पी थ्री यहाँ भी आएगा, एस पी थ्री यहाँ भी आएगा, S P three, same atom same hybridization, so ED can be applied, मतलब आप लगा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करें आप, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी carbon, same hybridization same atom, ED can be applied. चलो आगे देखो, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, कार्बन आयन है, सब सिंगल बॉन्डेड है, S P three, S P three, S P three होगा, एक हाइड्रोजन लगा लेना है ना, वो मतलब वैलेंसी पूरी कर लेना, same atom with same hybridization, ED can be applied. ये भी देखते जाएं आप। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन में अब चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में। चलिए अब इसमें आए तो बेटा बताओ, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, और सब ये हाइड्रोजन दो दो होंगे, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड होंगे सारे के सारे, यानी ED can be applied, ED can be applied. समझ रहे हो ना बेटे कैसे कैसे क्या करना है। चलिए अब ये माइनस आई, ये भी माइनस आई होता है, ये होता है प्लस आई, ये होता है प्लस आई। अरे भाई साहब ये तो यहाँ पर ये दोनों अनलाइक वाले केस हो गए, देखो प्लस माइनस प्लस माइनस, और ये देखो ये यहाँ पे आयन पे चार्ज मत देखना बेटा, इफेक्ट वाला ईडी वाला जो चार्ज उसको देखना कंपेयर करने, करते टाइम। तो ये प्लस प्लस, ये प्लस और ये प्लस लाइक, यानी कि सी और डी लाइक है तो इनका स्टेबिलिटी ये तो पहले आ जाएंगे, ये कंफर्म है, क्योंकि लाइक लाइक वाले बढ़ाएंगे और ये लाइक अनलाइक है, ये घटाएंगे, तो यानी कि ए और बी तो गए लास्ट में। अब हमारे पास बात यह कि अब सी और डी में पहले कौन आएगा, ए और बी में पहले कौन आएगा, इतना चीज रह गया। तो चलिए देख लेते हैं। तो पहले सी और डी में देखते हैं भाई कि भाई ये बढ़ रहा है, ये बढ़ रहा है। अब O minus C O minus पे ओ माइनस सबसे पहले आता है, ये ज्यादा पावरफुल है तो ये बढ़ा रहा है तो ज्यादा बढ़ा देगा, तो ऑब्वियसली बात उससे कम बढ़ा पाएगा ये, ये सिखाया अभी, तो यानी सी और डी में सी पहले आ गया फिर डी आ गया। अब आते थे इन दोनों में, एन ओ टू और सी ओ एच में फॉरेन कंट्री, तो भैया फोर एन में पहले ही आ गया, ये तो बाद में, तो यानी इसका पावर ज्यादा होगा, और बेटा ये घटा रहा है तो क्या बहुत ज्यादा घटा देगा इसको, भाई इन दोनों में ये पावरफुल है, घटा रहा है तो ज्यादा घटाएगा, और ये भी अनलाइक है, घटाएगा तो कम घटा पाएगा। अब बेटा बताओ इन दोनों में कम कौन सा ए है, तो ए गया लास्ट में, उसके पहले आ गया बी। समझ गए होंगे जनाब अब तो आप कि क्या कांड चल रहा है। पहले बताओ यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी carbon, same atom with same hybridization, yes EDE can be applied, EDE can be applied, minus I, minus I, plus I. अब ये इफेक्ट्स आपको एकदम समझ रहे हो उनका एप्लीकेशन बेटे क्लियरली। चलो यहाँ पे देखो लाइक लाइक हो गया भाई, लाइक लाइक हो गया जनाब, लाइक लाइक कैसे देखो, माइनस, ये minus minus minus, like like हो गया। और यहाँ पर देखें आप जनाब लाइक अनलाइक हो गया, लाइक अनलाइक हो गया, लाइक अनलाइक हो गया भाई, लाइक अनलाइक, तो ये घटने वाले हैं, ये बढ़ा, तो यानी इस बार ए और बी पहले आएँगे और उसके बाद सी और डी आएगा। अब कौन पहले आएगा कौन बाद में आएगा वो चेक कर लेते हैं। चलिए तो पहले पहले लाइक लाइक वाले देख लेते हैं। NO2 और COH में लाइक लाइक वाले ये दोनों है ना, हाँ यस। NO2 और COH में बेटा NO2 ज्यादा पावरफुल है और ये बढ़ा रहा है क्योंकि लाइक लाइक है, तो क्या सबसे ज्यादा बढ़ा देगा इस बार? अरे भाई साहब ये भी बढ़ा रहा है, क्या उसे कम बढ़ा पाएगा? यस, तो इसका मतलब यहां पर आपका ए सबसे पहले देन बी आ गया। आप इन दोनों में चेक करते हैं लाइक अनलाइक। अब O माइनस और CO माइनस में बेटा O माइनस ज्यादा पावरफुल होता है। अब आपको सीरीज है ना, क्या एप्लीकेशन सीरीज का, तो ये अगर घटाएगा, ज्यादा पावरफुल है तो ज्यादा घटा देगा, ये भी घटाएगा बट उतना नहीं घटा पाएगा क्योंकि उससे कम पावरफुल है। तो इन दोनों में C एकदम घट गया, लास्ट में चला गया, तो उसका पहले आपका D आ जाएगा देन C। ये लीजिए जनाब, आप ये आगे आइए, आगे आइए और आगे आइए। चलिए देखिए अब जनाब, अब बताओ बेटे, यहां पर O माइनस है, यहां पर NH माइनस है। अरे भाई साहब डिफरेंट एटम्स, ओहो हमने कहा था ना कि इनका कैसे करेंगे आपको बताएंगे। और अगर डिफरेंट एटम्स हो गए so EDE can not be applied. जनाब देख लीजिए अब आप, ED can never be applied. तो भैया ऐसे केस में क्या करें? तो याद है ना आपको ये वाला कॉन्सेप्ट बताए थे कि जब एलोंग ए पीरियड जाते हो तो आप क्या चेक करते हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेक करते हो। और जब एलोंग ए ग्रुप जाते हो top to bottom left to right जब जाते हो इलेक्ट्रो, और यहाँ पर आप साइज चेक करते हो। अभी आपको समझा देता हूँ सब। बेटा बताओ ये जो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है क्या एक पीरियड में है? देखो जरा, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, yes एक ही में है, देख लो। तो यहाँ पर इन दोनों के लिए आप क्या चेक कर लो फिर, अब कोई डी मत लगाओ, अब आप इलेक्ट्रोनेगेटिव और साइज वाला कॉन्सेप्ट लगाओ और वो टेंशन वाला कॉन्सेप्ट लगाओ कि भैया टेंशन कम करना है, स्टेबिलिटी को बढ़ाना है। अब टेंशन कैसे कम होगा चेक कर लेना। और भी मैंने बताया था कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर अगर माइनस है तो ज़्यादा स्टेबल होता है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर माइनस है तो कम स्टेबल होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर प्लस है लेस स्टेबल, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर है ना लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर प्लस है तो ज़्यादा स्टेबल, वो सब बताया हुआ था आपको, चार पॉइंट लिखाए थे। देखो अब बताओ बेटा, तो यहाँ पर चूंकि एलोंग ए पीरियड बात हो रही है, ये कहाँ पे आ रहे हैं, एक पीरियड में आ रहे हैं। सो एलोंग ए पीरियड हम लोग किसकी बात करेंगे, यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करेंगे। तो बताओ ये दोनों इलेक्ट्रो, कौन ज़्यादा electronegative, this is more electronegative. और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर निगेटिव चार्ज होता है तो मोर स्टेबल होता है। अरे भाई साहब ये लीजिए जनाब, विदाउट ईडी हो गया सॉल्व। सो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कब चेक करेंगे, जब हम देखेंगे एलोंग ए पीरियड है। समझ रहे हो बात ये बात? अगर एलोंग ए ग्रुप होता तो हम साइज देखते, तो एलोंग ए पीरियड है ये देखो, तो हमने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेक किया और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर माइनस चार्ज मोर स्टेबल होता है। So A is more stable than B, so this is A is more stable than B. ये लीजिए जनाब। चलिए आगे बात करें, देखिए जनाब नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये देखिए यहां पर O प्लस है, यहां पर N प्लस है। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, फिर से वही, क्या ये सेम पीरियड में है? चेक करो, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. अरे यस सेम पीरियड में है। अगर ये सेम पीरियड में है तो क्या करोगे, चेक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अच्छा पहले बताओ, डिफरेंट एटम्स हो गए भाई, डिफरेंट एटम्स हो गए जनाब, डिफरेंट एटम्स हो गए।
तो EDE can not be applied, तब वही साइज और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को कॉन्सेप्ट। सो चेक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब बेटा बताओ, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर अगर पॉजिटिव चार्ज है तो लेस स्टेबल होता है ना, बोला था ना कि अगर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर प्लस चार्ज है, सब लिखाया था कि नहीं लिखाया था, तो अनस्टेबल होता है ना, या लेस स्टेबल होता है ना। और अगर लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज है तो स्टेबल होता है, मोर स्टेबल होता है। चलो थोड़ा बताओ, इन दोनों में ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज लेस स्टेबल हो गया, इसका मतलब ये ज़्यादा स्टेबल होगा। It means here the answer is B is more than one. देखो सारे कॉन्सेप्ट कैसे कैसे लगाने हैं, कब कब क्या हो सकता है, आप इस तरह से समझ सकते हो। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जरा देखिए जनाब, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब ये देखो, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस, यहाँ पर माइनस, क्या बेटा ये कुछ ऐसा नहीं हो रहा है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, अगर हम इनके साइज की बात करें तो नीचे जाने से ये देखिए यहाँ पर आई, यहाँ पर बी आर, सी एल, एफ, क्या ये अलोंग अ ग्रुप की बात हो रही है, top to bottom, top to bottom group की बात हो रही है, तो क्या चेक करोगे, चेक साइज। तो हम साइज चेक करेंगे जनाब। हमने कहा था ना कि ये जो चार्ज होता है बेटा टेंशन होता है, चाहे वो पॉजिटिव चाहे वो नेगेटिव, चार्ज टेंशन होता है। टेंशन को कम कर दें या बांट दें या स्प्रेड कर दें तो टेंशन कम हो जाएगा और हम स्टेबल हो जाएँगे, रिलैक्स्ड हो जाएँगे। तो जरा समझो, माइनस इस फ्लोरीन पर भी है, माइनस इस क्लोरीन पर भी है, माइनस इस ब्रोमीन पर भी है, माइनस इस आयोडीन पर भी है। साइज देखेंगे अब जरा देखो कैसे बेटा, ये माइनस चार्ज इतनी जगह पर फैला हुआ है, ये माइनस चार्ज यहाँ फैला हुआ है, ये माइनस चार्ज इतने में फैला हुआ है, ये माइनस चार्ज इतने में, पूरे में फैलेगा ना, एक जगह थोड़ी रहेगा, ये पूरे में से फैलेगा। बेटा बताओ ये टेंशन है ना, क्या टेंशन यहाँ खतरनाक तरीके से बट गया, स्प्रेड हो गया, डिस्ट्रीब्यूट हो गया? और अगर टेंशन सबसे ज्यादा यहां बट रहा कि नहीं बट रहा, देखो उसको इतना सारा स्पेस मिल गया, बट गया, एकदम रिलैक्स्ड हो गया। यहां पर टेंशन एकदम पॉइंट पर एकदम खोपड़ी में घुसा हुआ है, जरा थोड़ा सा भेजा है, उस पूरे भोजन में देखो टेंशन कैसे खतरनाक घुसा, उसको बहुत कम, तो ये स्प्रेड नहीं हो पाया, टेंशन बट नहीं पाया, तो ये अनस्टेबल रह गया, दुखी रह गया बेटा। यहाँ पर टेंशन खतरनाक तरीके से बट गया, चार्ज बट गया। चाहे बेटा यहाँ प्लस भी होता तब भी हम यही करते, चार्ज का मतलब चार्ज। तो यहाँ पे देखो टेंशन बेटा बट जा रहा है, स्प्रेड हो जा रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है। अगर चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो गया मतलब चार्ज बट गया, तो चार्ज बट गया मतलब टेंशन बट गया, टेंशन बट गया तो आप रिलैक्स्ड हो गए, आप ज़्यादा स्टेबल हो गए। So this will be most stable.
तो यहाँ पर ये मतलब है सर फ्लोरीन तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और सर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो माइनस चार्ज है, मोर स्टेबल होता है, सर ये सबसे ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए। गड़बड़ मत करना, जरूर चेक कर लेना। पहले तो बताओ डिफरेंट एटम्स हैं, और अगर डिफरेंट एटम्स हैं बेटे तो हम EDE can not be applied, नहीं लगा सकते। और चूंकि ग्रुप की बात हो रही है तो बेटा हम ग्रुप में साइज डोमिनेट करता है, तो यहाँ पर साइज के अकॉर्डिंग हम बात करेंगे। और अगर यही अगर पीरियड में था तो हम वहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव मत लगा देना कि भैया अच्छा sir more electronegative minus charge more stable sir, ये क्या, हाँ तो कहानी तो देखो लॉजिक सही से सीखे आप। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सा हो गया, यहाँ बट गया, देखो टेंशन बट गया, टेंशन बट गया, ये स्टेबल हो गया। सो स्टेबिलिटी ऑर्डर इसका क्या होगा, आई माइनस सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, फिर बी आर माइनस होगा, फिर सी एल माइनस होगा, फिर एफ माइनस होगा, means option is D C B A. बताओ बेटे क्या मैंने जो जो चीज़ें बोली थी, जितने पॉइंट्स बोले थे, क्या सारे निपटा दिए, एक एक करके क्या सब समझा दिया, है ना। हर चीज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट, ईडीई का कॉन्सेप्ट, है ना, लाइक लाइक का कॉन्सेप्ट, इनवर्स डायरेक्ट का क्या रिलेशन होता है उसका concept, along a group along a period क्या होता है, कब ईडी लगेगा कब नहीं लगेगा, कैसे स्टेबिलिटी बढ़ेगा कैसे घटेगा, जो पावरफुल है ज़्यादा बढ़ा रहा है तो ज़्यादा बढ़ा देगा, घटा रहा है तो ज़्यादा घटा देगा, है ना। तो वो सारी चीज़ें आपके सामने मैंने रख दी कुछ इस तरह से। बेटा अप्लाई करो ना, करो ना खतरनाक तरीके से, है ना। इन सब के हमने यहाँ पर सोल्यूशन से ऑलरेडी बहुत डिटेल में लिख भी रखे हैं, आप देख सकते हो। तो आप एक बार ग्रो गो थ्रू हो जाना, ये है ना, ये मैंने इस तरह से लिख रखे हैं, ये आप इनको एक बार चेक चेकआउट भी कर सकते हो, ठीक है। कुछ कुछ एग्जांपल्स का एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पर दे रखा है, हालांकि मैंने सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझा दी हैं, तो उसका कोई टेंशन लेने की ज़रूरत आपको है नहीं। बोलो बेटे, कहानी समझ में आती है क्या? कहानी समझ में आती है ना? तो ये कुछ इस तरह से हम लोगों ने यहाँ तक बात की है ना। अब हम लोग अब आगे कुछ और बात करेंगे। आगे बात बेसिकली अब हमें क्या करना है, हमें बॉन्ड फ्यूजन की बात करनी है और इंटरमीडिएट्स को समझना है बढ़िया तरीके से। तो ठीक है बेटे, तो नेक्स्ट जो है आ, हम लोगों को बात करनी है किसकी, होमोलाइटिक एंड हेटेरोलाइटिक फ्यूजन और रिएक्शन इंटरमीडिएट्स, है ना। कार्बोकैटायन, कार्बोनाइन, फ्री रेडिकल्स, है ना, बेंजाइन, नाइट्रीन, कार्बीन, है ना, ये सारे के सारे रिएक्शन इंटरमीडिएट्स होते हैं। आ, ये फ्यूजन के थ्रू हम बात करेंगे और कैसे कैसे क्या क्या हो सकता है वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो एक काम करते हैं, आ, आज की क्लास में इस सेशन में इतना ही रखते हैं, है ना, अदरवाइज वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। और हम लोग फ्यूजन की बात और बाकी रिएक्शन इंटरमीडिएट्स की बात जो है नेक्स्ट सेशन में करेंगे, है ना, वो ज़्यादा बेटर होगा, है ना, और अच्छे से अंडरस्टैंडिंग बनेगी, बढ़िया तरीके से समझ में आएगी चीज़ें और बढ़िया तरीके से, मस्त और ज़बरदस्त तरीके से। तो आई होप बेटा कि आज आपने आज की क्लास को बहुत बढ़िया तरीके से समझ लिया होगा, है ना, बहुत मस्त तरीके से, और कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आई होगी, है ना। तो एक बार मैं जस्ट एक मिनट में समराइज़ कर देता हूँ, है ना। हम लोगों ने क्या बात की बेटे आज, आज हम लोगों ने बेसिकली जो मेन पार्ट सीखा वो क्या सीखा कि भाई अगर लाइक लाइक है तो स्टेबिलिटी बढ़ेगा, लाइक अनलाइक है तो स्टेबिलिटी घटेगा, चाहे वो कैसा भी हो, ठीक है। आ, जो ज़्यादा पावरफुल है अगर वो बढ़ा रहा है तो खतरनाक बढ़ाएगा, आसमान तक ले जाएगा, अगर वो घटा रहा है तो पाताल में घुसा देगा एकदम नीचे, डाल देगा, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आती है। तो इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोगों ने बात की। फिर हमने कहा कि ईडी कहाँ पर अप्लीकेबल होगा, तो सेम एटम और अगर, अ, सेम हाइब्रिडाइजेशन और एटम सेम है तो वहाँ पर ईडी अप्लाई कर सकते हो। अगर डिफरेंट एटम है you can never use EDE electron displacement effect, आप वहाँ पर यूज नहीं कर सकते हो बेटे, ठीक है ना। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर अगर नेगेटिव चार्ज है मोर स्टेबल होगा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर अगर प्लस चार्ज है अनस्टेबल होगा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर अगर, समझ रहे हो ना बेटे, तो इस तरह से आप प्लस और माइनस का कॉन्सेप्ट समझ सकते हो, है ना। कैसे कैसे क्या क्या है वो सारी चीज़ें हमने आपको बताई। अब फिजन वगैरह की बात होगी तो वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो बेटा, जब कभी भी डिफरेंट, अ, एटम की बात हो जहां पर आप ईडी अप्लाई ना कर पाओ, तो कॉन्सेप्ट क्या लगाओगे, मैंने बताया आपको कि आप देखो कि वो जो एलिमेंट्स है एलोंग ए ग्रुप है या एलोंग ए पीरियड है। अगर एलोंग ए पीरियड है चेक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और उसके बेसिस पे आप देखो, और अगर एलोंग ए ग्रुप है चेक साइज, साइज डोमिनेट करता है ग्रुप में, पीरियड में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डोमिनेट करती है, ठीक है। अच्छा, ये चीज़ हो जाती है। फिर मैंने आपको बताया बेटा कि जो चार्ज होता है वो टेंशन होता है। चार्ज और स्टेबिलिटी में हमेशा रिलेशन इनवर्स होता है। तो टेंशन को कम करना है कैसे भी करके। टेंशन को कम कैसे किया जा सकता है, या तो उसको हम कम कर दें, या उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर दें, शेयर कर दें किसी और के साथ, या स्प्लिट कर दें, तो चार्ज कम हो जाएगा, टेंशन कम हो जाएगा, और टेंशन कम हो जाएगा तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने लॉजिक्स आज लगाए, और मुझे लगता है बेटा कि आपने वो सारी चीज़ें समझ ली होंगी, है ना। और कुछ और भी बीच में बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स मैंने आपको बताए, है ना, उन सबको ध्यान रखो, अच्छे से रिवाइज करो बढ़िया प्रॉपर तरीके से, ठीक है। और, अ, इसके बाद एक लेसन और लेते हैं, फिर आपको DPP देते हैं और उसको सॉल्व करो आप अच्छे से, है ना। डिस्क्रिप्शन चेक करते रहना, आपको DPP वगैरह वहीं पे डिस्क्रिप्शन में मिलती रहेंगी, है ना। और बहुत बढ़िया तरीके से हम लोग करेंगे बेटे, ठीक है ना। So thank you so much बेटे, God bless you all, love you all. खूब पढ़ो, खूब लिखो, खूब आगे बढ़ो, खूब मेहनत करो बेटे, है ना। मैं पूरा मेहनत कर रहा हूँ आपके साथ, और आपसे भी उम्मीद है बेटे कि जो भी पढ़ा रहा हूँ उसको बहुत अच्छे से पढ़ो, है ना। काफ़ी मेहनत करके चीज़ें आपके सामने लाता हूँ, जैसे कि आप देखते हो काफ़ी यूनिक चीज़ें होती हैं, है ना, जो कि मैं खुद भी लिख के आपके सामने लाता हूँ, मेहनत खुद लिखता हूँ तब आपके सामने, है ना, सारी चीज़ें। तो ये सब जो है ना, ये सब थोड़ा सा एक्सपीरियंस का बेटा ये होता है, पढ़ाते पढ़ाते अठारह साल के आसपास हो ही गए हैं, तो वो चीज़ें हैं ना सिंपल वे में रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ, सो that कि आप वो सारी चीज़ें अच्छे से ध्यान रख पाओ और अप्लाई कर पाओ, आपको रट्टा मारने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। So thank you, God bless you, love you, why not D.